हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम चंद्रशेखर है और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके YouTube channel top class maths पर। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और हम पढ़ने वाले हैं चक्रवृद्धि ब्याज, कहने का मतलब compound interest. वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपके लिए एक छोटा सा काम है कि इस चैनल को आप कर देंगे सब्सक्राइब और ग्रुपों में कर देंगे शेयर। और आपके लिए एक और बात बता दूं, जैसे कि हमारा जो शेड्यूल चल रहा है, जैसे ही मैंने स्टार्ट किया था इस किताब को पढ़ाने के लिए, तो स्टार्टिंग जो मेरा पहला शेड्यूल आया था 6 मई से 20 मई तक था, दूसरा शेड्यूल था 21 मई से 31 मई तक, और तीसरा शेड्यूल जो चल रहा है 2 जून से 11 जून तक। कौन-कौन से चैप्टर हम फिनिश कर चुके हैं और कौन-कौन से चैप्टर फिनिश करेंगे आप देखिए। स्क्रीन को ऊपर किया जाए, यहाँ पर देखिए, जब पहले शेड्यूल की बात आती है तो हमने फिनिश कर दिया है बोट एंड स्ट्रीम को, एलसीएम और एचसीएफ को, नंबर सिस्टम को, एवरेज को, मिक्सचर को और पार्टनरशिप को। सेकंड शेड्यूल में हम फिनिश कर चुके हैं करनी और घातांक को, साधारण ब्याज को, अनुपात को, प्रतिशत को, लाभ और हानि को, बट्टा को, सरलीकरण को। अब हम क्या पढ़ रहे हैं मैं आपको बता दूं। अब हम पढ़ रहे हैं, आयु फिनिश कर चुके हैं शेड्यूल में, हम, हम पढ़ रहे हैं आज का चैप्टर है चक्रवृद्धि ब्याज। अब देखिए मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये किताब फिनिश करनी है तो इन चैप्टरों को अच्छे से करें। मैंने यहाँ कंटेंट बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक में बनाया है, ठीक है। मैं कॉन्सेप्चुअल बेसिक भी पढ़ा सकता हूँ, यानी कि मैं जीरो से लेकर आपको टॉप लेवल तक भी पढ़ा सकता हूँ। पर क्या है, क्योंकि यहाँ पर मुझे क्वेश्चन, नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा करने पड़ते हैं, क्योंकि किताब में 200 क्वेश्चन भी हैं, 300 भी हैं, तो उस हिसाब से मुझे चलना पड़ता है चैप्टर वाइज, है ना। वरना मैं आपको बेसिक से पढ़ाऊँ, एक एक कॉन्सेप्ट बिल्कुल आपको समझ में आएगा। क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, बस फिर दोबारा यही कहूँगा, क्योंकि आवश्यकता है आपके मोटिवेशन की, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और चैप्टर है चक्रवृद्धि ब्याज। देखिए थोड़ी सी बात कर ले, चक्रवृद्धि ब्याज होता क्या है, ठीक है। किसी धनराशि पर, किसी धनराशि पर जो ब्याज मिलता है, जो ब्याज मिलता है और ब्याज के ऊपर ब्याज मिलता है, उसको कहते हैं चक्रवृद्धि ब्याज। एक लाइन में ब्याज के ऊपर ब्याज मिलता है उसको कहते हैं चक्रवृद्धि ब्याज। जैसे समझिए, मैंने कहा 1 लाख रुपए है, ठीक है, 1 लाख रुपए हैं और आपने 5% कि चक्रवृद्धि ब्याज से पैसा उधार लिया है, आप कितना लौटाएंगे, यानी कि इस पर चक्रवृद्धि ब्याज क्या बनेगी, मैं आपको बताता हूँ। जैसे ही मैंने डेफिनेशन दी है कि ब्याज के ऊपर ब्याज लगता है, उसी को चक्रवृद्धि ब्याज कहते हैं। यहाँ बात कर रहा हूँ मैं तीन साल की, कैसे करूँगा आपके समक्ष देखिए। मैंने कहा जब पहले वर्ष की बात आती है, पहले वर्ष की बात आती है, ठीक, तो एक लाख पर पाँच प्रतिशत की चक्रवृद्धि ब्याज लगेगी, ठीक, क्योंकि पहले साल की चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज समान होती हैं, ये आपको पता चल जाएगा अभी। अगर मैं एक लाख का पाँच प्रतिशत निकालूं तो आता है पाँच हज़ार रुपये। क्लियर? इसका मतलब ये है पहले वर्ष यहाँ पर हमारी साधारण ब्याज पाँच प्रतिशत और यही चक्रवृद्धि ब्याज कह सकते हैं कि एक वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज समान होती हैं। जब बात आती है दूसरे वर्ष की, जब बात आती है दूसरे वर्ष की, और जैसी मैंने आपको डेफिनेशन दी है कि ब्याज के ऊपर ब्याज मिलता है, कहने का मतलब ये है कि दूसरे वर्ष भी साधारण ब्याज तो पाँच प्रतिशत मिलेगा ही मिलेगा। कहने का मतलब एक लाख रुपए का पाँच प्रतिशत पाँच हज़ार रुपये तो मिलेगा ही मिलेगा, जबकि दूसरे वर्ष वाला पहले वर्ष पर रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा देगा, यानी कि ब्याज के ऊपर ब्याज लगा देगा। यही बोला है मैंने, यानी कि मतलब ये है कि दूसरा वर्ष वाला पहले वर्ष पर ये ब्याज लगा देगा रेट ऑफ इंटरेस्ट से, यानी कि ये कह सकते हैं इस पर पाँच प्रतिशत लग जाएगा, पाँच हज़ार पर पाँच प्रतिशत, और ये पैसा होगा ब्याज के ऊपर ब्याज का, जो आपकी पाँच प्रतिशत है। कहने का मतलब दूसरे वर्ष का पैसा बनेगा पाँच हज़ार तो साधारण ब्याज का, जो प्रत्येक वर्ष समान रहता है, और यहाँ पर परसेंट से दो जीरो कट जाएंगे, ढाई सौ रुपये आएंगे। अब सुनिएगा अच्छे से, जब तीसरे बरस की बात करते हैं, जब तीसरे बरस की बात करते हैं तो कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि साधारण ब्याज, क्लियर, आपको पाँच हज़ार रुपये तो मिलेगा ही मिलेगा, ये तो कांस्टेंट है, इतना तो प्रत्येक वर्ष मिलेगा ही मिलेगा। देखिए इतना तो प्रत्येक वर्ष मिलेगा ही मिलेगा, देखिए, जबकि ब्याज के ऊपर ब्याज लगेगी। अब सुनना, तीसरे वर्ष वाला किस किस पर, किस किस पर ये रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाएगा, कहने का मतलब ब्याज के ऊपर ब्याज लगाएगा। तो तीसरे वर्ष वाला ब्याज लगाएगा दूसरे वर्ष पर और ब्याज लगाएगा पहले वर्ष पर, है ना। तो पाँच हज़ार तो मिल गए। अब ब्याज के ऊपर ब्याज लगाएगा दूसरे और पहले वर्ष पर लगाता है। चलिए ये लगाएगा इस पर पाँच हज़ार पर, और पाँच हज़ार पर पाँच प्रतिशत लगाएगा तो आता है ढाई सौ रुपये, कोई दिक्कत नहीं। फिर ये लगाएगा किस पर, ये लगाएगा किस पर, ये solution आपने किया है, ये लगाएगा दूसरे वर्ष के पाँच हज़ार पर, है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। पाँच हज़ार पर लगेगा, फिर ढाई सौ मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर ये लगाएगा जो ब्याज के ऊपर ब्याज मिली थी ना उस पर और ऊपर से ब्याज लगा देगा, ढाई सौ का पाँच प्रतिशत, और ढाई सौ का पाँच प्रतिशत होगा साढ़े बारह रुपये, ठीक। और ये तीन साल की आएगी चक्रवृद्धि ब्याज। अगर आगे भी आप देखना चाहते हैं पूरा कॉन्सेप्ट, तो चौथा वर्ष किस किस पर ब्याज लगाएगा, आपने कहा तीसरे पर, दूसरे पर, पहले पर, या ये कह सकते हैं चौथा वर्ष ब्याज के ऊपर ब्याज लगाएगा पहले, दूसरे और तीसरे वर्ष पर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। साधारण ब्याज का पैसा पाँच हज़ार तो मिलेगा ही मिलेगा, जबकि जबकि ये तीसरे, दूसरे, पहले वर्ष पर ब्याज के ऊपर ब्याज लगाकर धन अर्जित करेगा। जैसे कि पाँच हज़ार पे लगाएगा, पाँच हज़ार पर पाँच प्रतिशत आपको पता है ढाई सौ रुपये, तो यहाँ से ढाई सौ ले लेगा, यहाँ से ढाई सौ ले लेगा पाँच हज़ार पर, यहाँ से साढ़े बारह रुपये ले लेगा, अभी मैं सॉल्व कर चुका हूँ। फिर यहाँ से कितना लेगा, आपने कहा ढाई सौ रुपये, फिर यहाँ से साढ़े बारह रुपये, फिर यहाँ से साढ़े बारह रुपये, और यहाँ से साढ़े बारह पर पाँच प्रतिशत उठाएगा और यहाँ से कुछ धनराशि प्राप्त होगी, ठीक है, यानी कि जो भी प्राप्त होगी पॉइंट सिक्स टू फाइव जो भी प्राप्त होगी, ये हमारा चार बरस का चक्रवृद्धि ब्याज होगा। मेरा समझाने का मतलब मैं आपको बताऊं, मैं आपसे ये बोल रहा हूं कि जो मैंने डेफिनेशन दी है वो प्रूफ है। प्रूफ क्या है कि मैं आपसे बोल रहा हूँ ब्याज के ऊपर ब्याज लगती है, कहने का मतलब दूसरे वर्ष वाला पहले वर्ष पर लगाता है, तीसरा वर्ष वाला दूसरे और पहले पर, और चौथा तीसरे दूसरे और पहले पर। ये मैं आपको बता के चल रहा हूँ। अब पढ़ने का तरीका क्या है, जब हम इतना पढ़ चुके हैं, थोड़ा सा जान चुके हैं, बेसिक बता रहा हूँ, नहीं तो मैं डायरेक्टली क्वेश्चन भी करवा सकता था, बेसिक बताना आवश्यक है। अब देखिए, जब हम सवाल को करेंगे तो मैं पहले पैटर्न बता रहा हूँ दो साल का, दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कैसे निकालेंगे, मैं आपको क्लियर करा दूं। निकालने के तरीके काफ़ी हैं। एक तो बताऊं मैं, रेशियो मेथड है, हम रेशियो मेथड लगा सकते हैं।
दूसरा सक्सेसिव फॉर्मूला, वृद्धि पर जब वृद्धि होती है, कहने का मतलब चक्रवृद्धि ब्याज ही होती है। क्लियर? सक्सेसिव मेथड लगा सकते हैं, ट्री मेथड लगा सकते हैं, ठीक। और एक और मेथड है फ्रैक्शन मेथड लगा सकते हैं। फ्रैक्शन को आप रेशियो मेथड ही कह सकते हैं वैसे तो। इतने सारे मेथड हैं, अब हम तो एक या दो लगा कर चल लेंगे, ठीक है। और मैं आपको बता दूं सबसे ज़्यादा लगाने वाले हैं हम कौन-कौन से मेथड, मैं आपको बता दूं रेशियो और सक्सेसिव। इनको देख लेंगे कब लगाने हैं, वैसे तो हम इन दोनों का यूज़ करने वाले हैं। रेशियो में क्या होगा, सक्सेसिव में क्या होगा, मैं यहाँ पर सिर्फ अभी सक्सेसिव बताऊंगा और सवालों में रेशियो भी बताऊंगा। सक्सेसिव कैसे लगाना है मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे पहले वर्ष की, पहले वर्ष की जो रेट ऑफ इंटरेस्ट दी है, दर का प्रतिशत दिया है, वह दस प्रतिशत दिया है और दूसरे वर्ष का दिया है दस प्रतिशत, सेम है, तो आपका चक्रवृद्धि ब्याज कितना बनेगा। आपको करना क्या है, पहले दस में दस जोड़ो, क्लियर, आपने कहा बीस प्रतिशत, फिर दस में दस का गुणा करो, आप कहेंगे सौ, बट्टे में सौ और प्रतिशत लगा दो, यही आपकी चक्रवृद्धि ब्याज है। यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये एक परसेंट, फाइनली कितना आ जाएगा इक्कीस प्रतिशत। कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो मैं ये कह सकता हूँ ना कि दस प्रतिशत, दस प्रतिशत अगर दो साल की रेट ऑफ इंटरेस्ट दी है तो आप क्या करेंगे, दस में दस जोड़ लेंगे बीस, और क्या करेंगे दस में दस का गुणा करके सौ बट्टे सौ का भाग लगा देंगे, आंसर कितना होगा एक प्रतिशत, जोड़ लेंगे इक्कीस प्रतिशत। तो ये मैंने बताया सक्सेसिव आपको दो वर्ष का। अब देखिए तीन वर्ष का, बहुत इंपॉर्टेंट है तीन वर्ष का। अगर तीन वर्ष का करना है आपको दस प्रतिशत, दस प्रतिशत और दस प्रतिशत, कैसे समझना है मैं समझा देता हूँ। देखिए इसको माने ए, इसको माने बी और इसको माने सी। करेंगे क्या, पहले तो तीनों को जोड़ लेंगे, पहले तो तीनों को जोड़ लेंगे ए बी सी, कंफर्म, यानी कि दस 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 तीस प्रतिशत। अब अच्छे से सुनिएगा शॉर्ट ट्रिक। शॉर्ट ट्रिक क्या कहती है, यहाँ पॉइंट लगाइए और चार खाने बना लीजिए। यहाँ पॉइंट लगाइए और चार खाने बना लीजिए। चार खाने कैसे भरेंगे, पहले एक बात ध्यान रखनी है आपको, आपने जोड़ा तो यहाँ फिल कर दिया, दशमलव लगाया, चार खाने प्रतिशत। आप क्या करेंगे, चार खाने कैसे भरने हैं, पहले ए बी सी का आपस में गुणा कर देना, यानी कि दस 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 होता है हज़ार, हज़ार को पीछे से भरें, पहला स्टेप। उसके बाद दो खानों से हाथ नहीं लगाना, पीछे के दो खानों से। अब जो भी आएगा, जो आगे बोल रहा हूँ वो फिल कर देंगे इसमें। क्या बोल रहा हूँ, मैंने कहा सबसे पहले इनको जोड़ लेते हैं, तीस आ गया, दशमलव, फिर क्या करते हैं इनका गुणा करते हैं, रख दिया पीछे से। फिर क्या करते हैं पहले का दूसरे से गुणा, तो आपने कहा जब पहले से दूसरे का गुणा होगा मतलब ए का बी से होगा तो मिलेगा सौ, यानी कि मिलेगा सौ, सिर्फ सौ पढ़िए। दूसरे का तीसरे से सौ और तीसरे का पहले से मिलेगा सौ। तो आपको स्टेप क्या करना है, आपको पहले का दूसरे से, दूसरे का तीसरे से, तीसरे का पहले से करना है। तो सौ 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 तीन सौ, तीन सौ को कैसे फिल करना है, दो खाने छोड़कर। फाइनली आपकी चक्रवृद्धि ब्याज बनेगी कितना परसेंट, और यहाँ पर जीरो लास्ट में होते हैं, पढ़ते नहीं हैं। फाइनली एक और यहाँ आ जाएगा तीस और तीन तैंतीस पॉइंट एक परसेंट। ये आपकी चक्रवृद्धि ब्याज आएगी कितने बरस की, तीन बरस की। कितने बरस की, तीन बरस की। क्लियर, बिल्कुल दिखाई दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। बात आई समझ में? तो आगे समझ लेते हैं। मैंने नॉर्मली आपको ये बताया, अब सवालों में लगाएंगे हम इसी प्रकार से। पर कुछ बातें और जान लो। यहाँ पर आपको कुछ कुछ चक्रवृद्धि ब्याज रटी हुई होनी चाहिए जिससे सवाल आप हवा में उड़ा सके। जैसे मैंने कहा दस प्रतिशत की रेट कॉमन है और इस पर बहुत सारे सवाल बने हैं। दस प्रतिशत की दर है तो दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होता है, तो दो वर्ष का होता है, रट लेना, इक्कीस प्रतिशत अभी निकाला था। तीन वर्ष का कितना होता है, अभी हमने निकाला, कितना निकला, तैंतीस पॉइंट वन परसेंट। चार वर्ष का कितना होता है, चार वर्ष तक ही इंपॉर्टेंट है, चार वर्ष का होता है forty six point four one percent, ठीक, छियालीस पॉइंट इकतालीस परसेंट। तो आपको रट लेना है अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं। ये है चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक, दस प्रतिशत की दर से, दो वर्ष का, तीन वर्ष का, चार वर्ष का। दो वर्ष का इक्कीस प्रतिशत, तीन वर्ष का तैंतीस पॉइंट एक प्रतिशत, चार वर्ष का छियालीस पॉइंट इकतालीस परसेंट। याद हो गया, अच्छी बात है। अब देखिए मैं आपको एक और चीज़ कंफर्म करा दूं। कभी भी अगर आपको दर दी गई है, मान लीजिए अट्ठारह प्रतिशत दी गई है, कंफर्म अठारह प्रतिशत दी गई है वार्षिक, वार्षिक, और फिर आपसे ये कह दे, आपसे ये कह दे कि यहाँ पर दर वार्षिक है, अब दर प्रति छमाही दे है, छमाही दे है, तो छमाही में क्या हो जाएगा मैं आपको बता रहा हूँ। ये जो दर थी वह बारह महीने की थी ना, वार्षिक का मतलब होता है बारह महीने, बारह महीने में अठारह प्रतिशत लग रहा था, बारह महीने में अठारह प्रतिशत की चक्रवृद्धि ब्याज मिल रही थी। छमाही में क्या होगा आपको पता है, आपको पता है कि वार्षिक होती है, वार्षिक से छमाही में जाएंगे मतलब बारह महीने से छः महीने में जाएंगे। अगर आप बारह महीने से छः महीने में जाते हैं तो आप क्या करते हैं, आधा कर देते हैं। क्लियर, आधा ही करेंगे आप, बारह का आधा करेंगे तभी तो छः आएगा, तो रेट भी आधी हो जाती है नौ प्रतिशत, कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, आ गया समझ में। कहने का मतलब ये है मेरा कि यहाँ बारह महीने की अठारह प्रतिशत है तो छः महीने की कितनी होगी, नौ प्रतिशत। एक और बात, मैंने कहा बारह महीने की यानी कि वार्षिक महीने, ठीक, बारह महीने की अगर चौबीस प्रतिशत दी गई है और पेपर में आपसे कहता है कि जो आपको ब्याज लगानी है वह आठ मासिक है, आठ मासिक, और ऐसे क्वेश्चन N T P C C B T two में आए हैं। आठ मासिक कैसे निकालेंगे तो मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर बारह महीने में मिलने वाली चौबीस प्रतिशत है, आपको कोई दिक्कत नहीं है। एक महीने में कितनी मिलेगी, आपने कहा दो प्रतिशत। अगर एक महीने में दो प्रतिशत है तो आठ महीने में कितनी होगी, आठ इंटू दो, सोलह प्रतिशत। ऐसे आसानी से निकाल सकते हैं। अगर ऐसे समझ में नहीं आता तो ऐसे भी निकाल सकते हैं आप। कैसे, आपको पता है बारह महीने से आठ महीने पड़ रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं, आठ बट्टे बारह, इसका मतलब ये है आप कर देंगे क्या, रेट का क्या कर देंगे, आप कर देंगे दो बट्टे तीन। तो आप दो बट्टे तीन कर दीजिए, जैसे दो बट्टे तीन करते तो सोलह प्रतिशत आ जाता है। ऐसा भी कर सकते हैं क्योंकि आपको पता है बारह महीने से आठ महीने में जाना मतलब रेट का दो तिहाई करना है। ठीक है, तो ये सब छोटा-छोटा ज्ञान है, बाकी सवालों में देखेंगे कैसे क्या करना है। और एक और बात, एक और बात समझा दूं, देखिए यहाँ पर मैंने कहा, मैंने कहा कि यहाँ अगर पाँच आता है, पाँच में अगर चार का भाग देंगे तो क्या आएगा बताइए, तो क्या आएगा। आपने कहा कि चार एक कम चार, क्लियर, बचेगा एक, कोई दिक्कत नहीं, बचेगा एक, जीरो लगाएंगे पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। तो पीछे, पीछे आपने देखा पॉइंट टू फाइव आ रहा है, पॉइंट टू फाइव आ रहा है। मुझे एक बात बताने की कोशिश कीजिए, अगर यहाँ पर पाँच नहीं आता, तीन पाँच आ जाता, तीन पाँच आ जाता, कहने का मतलब मेरा ये है, कहने का मतलब मेरा ये है कि अगर यहाँ जीरो पाँच आता तो आंसर आता वन पॉइंट टू फाइव, अगर आता पैंतीस बट्टे चार यानी कि तीन पाँच, तो आपका आंसर क्या आता, आप कहते चार अट्ठे बत्तीस पॉइंट, आपको पता है बत्तीस यानी कि तीन बचे जीरो और पॉइंट लगाया, फिर उसके बाद आपको पता है चार सत्ते होता और एट पॉइंट सेवन फाइव आता। कहने का मतलब ये है कि कहीं आंसर पॉइंट टू फाइव आ रहा है, कहीं आंसर पॉइंट सेवन फाइव आ रहा है, तो दो ही आंसर आ सकते हैं। कभी भी आप चार से भाग लगाओ तो दो ही आंसर आ सकते हैं, या तो पॉइंट टू फाइव या पॉइंट सेवन फाइव, या तो पॉइंट टू फाइव या पॉइंट सेवन फाइव। इससे भी टिक करेंगे सवालों को हम, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। पर देख लेंगे, पर देख लेंगे, अगर सिंगल पाँच बचता है तो आएगा पॉइंट टू फाइव, अगर बचता है हमारा तीन, कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर शेषफल देखिए, अगर एक बचता है तो आएगा पॉइंट टू फाइव, अगर बचता है तीन तो आएगा पॉइंट सेवन फाइव, और बचता है दो तो आएगा पॉइंट फाइव। कैसे, मैं आपको बता दूं, दो कब बचेगा, जैसे चौंतीस में देते हैं, चौंतीस में देते हैं आप चार का, तो चार अट्ठे बत्तीस बचते दो, क्लियर, चार अट्ठे बत्तीस बचते दो, जीरो पॉइंट चार पंजे एट पॉइंट फाइव आता। तो ध्यान रखना चार का क्राइटेरिया क्या है, या तो पॉइंट टू फाइव आएगा, या तो पॉइंट सेवन फाइव आएगा, या पॉइंट फाइव आएगा। आपको पता होना चाहिए पॉइंट टू फाइव तब आता है जब एक बचता है रिमाइंडर, तीन बचने पर पॉइंट सेवन फाइव और दो बचने पर पॉइंट फाइव। अब बाकी सवाल करते हैं और देखते हैं कंडीशन क्या है, ये सब आपको उसी में समझ में आएगा। पहला सवाल देखिए, सारे सवाल कैलकुलेटिव में बहुत तगड़े सवाल और हैं। पहला सवाल देखिए कहता क्या है, पहले देख लेते हैं प्रॉपर आ रहा है। कोई धनराशि पहले, दूसरे और तीसरे वर्ष के लिए क्रम से छः प्रतिशत, बारह प्रतिशत और अठारह प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्ष के लिए निवेशित की जाती है। यदि तीन वर्ष में प्राप्त मिश्रधन बीस हज़ार है तो मूलधन क्या होगा। पहला ही सवाल डिफिकल्ट दिया है, रेट अलग-अलग है, क्लियर। आपके कमेंट में बड़े क्वेश्चन आते हैं, सर रेट अलग-अलग हो, सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे अगर आपने, अगर आपने रेलवे का चक्रवृद्धि ब्याज पढ़ लिया, यानी कि सब कुछ पढ़ लिया, ठीक। अब देखिए पहली रेट क्या है आपकी छः प्रतिशत, दूसरी रेट क्या है बारह प्रतिशत, तीसरी क्या है अठारह प्रतिशत। मैंने जस्ट अभी बताया था आपको तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकालने का फॉर्मूला कैसे बताया था, या आप शॉर्ट ट्रिक कह लीजिए। अगर मैं रेशियो मेथड लगाऊंगा बहुत बड़ा हो जाएगा, रेशियो भी लगाना है मुझे, मैं देख के चलूंगा कहाँ रेशियो लगाऊं, कहाँ इस फॉर्मूले का यूज करूं, ट्रिक का। देखिए ट्रिक क्या कहती है, सबसे पहले इन तीनों को जोड़ लो, ए बी सी जो मैंने बताया स्टार्टिंग में, इनको जोड़ना। आपने मुझसे कहा अट्ठारह बारह तीस और छः छत्तीस, कोई दिक्कत नहीं। दशमलव लगाया, चार खाने बनाए, ये बताया था आपको मैंने परसेंट। ये डायरेक्टली चक्रवृद्धि ब्याज आएगा। ओके, कैसे आएगा, पहले तो इनका गुणा कीजिए, पहले तो इनका गुणा कीजिए, कर लेते हैं बारह छिंग बहत्तर और बहत्तर में अठारह का गुणा करेंगे, तीनों का गुणा कर रहे हैं, गुणा करके फिल करते हैं। तो अठारह दूनी छत्तीस, अठारह दूनी छत्तीस की छः, कैरी कितनी तीन, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस और तीन एक सौ उनतीस। फाइनली बारह सौ छियानवे पीछे से भरेंगे, अच्छे से सुनिएगा।
फिर दो खाने आप छोड़ देंगे। अब यहाँ से फिल करना स्टार्ट करेंगे। कैसे फिल करना है, इन दोनों का आपस में गुणा कीजिए, बारह छिंग बहत्तर, इन दोनों का आपस में गुणा कीजिए, आपने कहा अठारह दूनी छत्तीस की छः, कैरी कितनी तीन, अठारह एकम अठारह और तीन इक्कीस, दो सौ सोलह। फिर अठारह का छः में गुणा कीजिए, आपने मुझसे कहा अठारह छिंग एक सौ आठ। फाइनली इन तीनों को जोड़िए, है ना, ये मैंने बताया आपको। तो एक सौ आठ, बहत्तर और दो सौ सोलह आएगा कितना, छः एक नौ, और यहाँ पर आ जाएगा तीन सौ छियानवे। यहाँ से भरना स्टार्ट कीजिए, छः नौ और तीन इधर ट्रांसफ़र हो जाएगा। जैसे ट्रांसफ़र हो जाएगा आप कहेंगे चक्रवृद्धि ब्याज कितनी आ रही है, आपने कहा छः नौ आठ, जोड़ते जा रहे हो, छः नौ आठ, दस की जीरो कैरी एक, यहाँ हो जाएगा जीरो कैरी एक, आ जाएगा चालीस point zero eight nine six percent. ये आ रही है चक्रवृद्धि ब्याज। अब देखिए यहाँ पर ये हमारे ऑप्शन दूर दूर हैं, चौदह सौ कुछ है, बारह सौ, तेरह सौ और आगे नीचे क्या है, मतलब दस, मतलब दस हज़ार कुछ है। तो इससे हमें ये समझ में आया कि ऑप्शन दूर है तो हम थोड़ा सा नेगलेक्ट कर सकते हैं। क्या मैं ये कहूँ पॉइंट के बाद जीरो है, इसको ख़त्म कर दूँ, पढ़ूँ नहीं, फाइनली इसको चालीस परसेंट पढ़ लूँ। तो चालीस परसेंट क्या होता है, आपने मुझसे कहा दो बटे पाँच, चालीस प्रतिशत क्या होता है, चालीस प्रतिशत होता है चालीस बटे सौ, मतलब दो बटे पाँच। इसका मतलब मूलधन हमारा पाँच यूनिट है, दो हमारी ब्याज है चक्रवृद्धि ब्याज, और मूलधन में ब्याज जुड़ता है तो मिश्रधन आता है सात, सात की वैल्यू क्वेश्चन में दी गई है बीस हज़ार, जबकि आपको निकालना है मूलधन, पाँच की वैल्यू निकालनी है, कोई दिक्कत नहीं। बीस हज़ार गुणा पाँच बट्टे में सात, ये आ जाएगा आपका मूलधन एक यूनिट का मान। ये आएगा आपका एक लाख में भाग देंगे सात का, देते हैं यहाँ पे लिख लेंगे, क्लियर। सात एकम सात, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ तीन, सात चौक अट्ठाईस, जैसे ही आपने चौक लगाया चौदह आ गया, चौदह इसमें ही है, आंसर बन चुका है, क्लियर। सात चौक अट्ठाईस, आपका बचा दो, सात दूनी चौदह, आपका बचा छः, सात आठ छप्पन, मतलब यही है आपका करीब करीब आंसर आएगा इसका इतना। दस का अंतर आएगा, नॉर्मल, कोई दिक्कत नहीं, पास तो पहुंच गए, टिक लगा देंगे, आगे बढ़ जाएंगे, ऐसे करना है, वरना आप कैलकुलेशन इसकी बहुत तगड़ी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न क्या कहता है, दूसरा, एक धनराशि को 10% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष के लिए निवेशित करने पर मिश्रधन इतना हो जाता है। मैंने अभी जस्ट आपको बताया था मूलधन निकालना है, तो आप इसमें रेशियो भी लगा सकते हैं, उससे भी हो जाएगा। अगर मैं रेशियो लगाऊं 10% का, 10% होता है एक बटे दस, कहने का मतलब ये मूलधन है और ये ब्याज है। इसका मतलब ये है, अगर मैं पहली बार वर्ष की बात करूं तो 10 तो था मेरा मूलधन और 10 पर एक यूनिट की ब्याज मिलकर 11 हो गया मेरा मिश्रधन। ठीक, यानी कि यहाँ पर लिखना है मुझे मूलधन और यहाँ लिखना है मिश्रधन। और यहाँ पर ऐसी साइकिल कितनी चलानी है आपको, आपको चलानी है दो बरस की सेम सेम साइकिल, जिससे आपका मूलधन 100 और आपका मिश्रधन ग्यारह गुणा ग्यारह हो जाएगा। कभी भी गुणा ना कीजिए, ठीक। और जो मिश्रधन ग्यारह गुणा ग्यारह हो जाएगा उसी की वैल्यू वन एट वन फाइव है। काट लेंगे, ग्यारह एकम ग्यारह, बचेगा कितना आपने कहा सात, ग्यारह छिंग छियासठ, बचेगा कितना आपने कहा पाँच, ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह से काट लीजिए एकम पाँच, पंद्रह बार पंद्रह रख देंगे इसमें और आंसर आ जाएगा पंद्रह पंद्रह सौ, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट, जहां आपकी फ्रैक्शन सरल होगी वहां बिल्कुल रेशियो लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। दो ही मेथड यूज करने हैं, सक्सेसिव वाला, शॉर्ट ट्रिक और रेशियो। जैसे कि ये वाला क्वेश्चन देखिए, थर्ड कहता क्या है ये, किसी मूलधन का 10% वार्षिक ब्याज की दर पर दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ चौवन रुपये प्राप्त होता है। मूलधन ज्ञात कीजिए। दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ चौवन प्राप्त होता है तो मूलधन बताइए। देखो मैं कैसे कराना चाहूँगा मैं आपको। पहली बात तो 10% है, कन्फर्म, कोई दिक्कत नहीं है, रेशियो से भी कर सकते हैं, डायरेक्टली भी कर सकते हैं। मैं कैसे कराऊंगा आपको बता रहा हूँ। दस प्रतिशत, दस प्रतिशत दो बरस ले लीजिए, पहला तरीका बता रहा हूँ। इसको एक बटे दस तोड़िए, इसको एक बटे दस तोड़िए, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर ये दूसरे वर्ष का स्पेसिफिक करता है, केवल इसको दूसरा वर्ष चाहिए, तो आपको करना क्या है, ये दूसरे वर्ष का ब्याज है एक। अगर इससे पहले, अगर इससे पहले एक साल पर आपको पता है मूलधन पर ब्याज मिल चुकी होगी, तो 10 पर एक जोड़कर 11, आपको पता है दूसरे वर्ष में मिलने वाला जो चक्रवृद्धि ब्याज है वह यही है डायरेक्टली। जबकि आपको दिया क्या है, दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज, अच्छा इसकी वैल्यू एक सौ चौवन के बराबर है। 11 से काट लीजिए, ग्यारह एकम ग्यारह और चार, चौदह बार आपको रखना किसमें है, मूलधन। मूलधन होता है हमारा हर, इनका गुणा कर दीजिए, 100 में रख देंगे, आंसर आ जाएगा 1400, जो कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। पहले तरीका। दूसरा तरीका देखिए, दूसरा तरीका क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। दूसरा तरीका ये है कि आपको दूसरे वर्ष का निकालना है ना, तो ट्री मेथड भी यूज़ कर सकते हैं। ट्री मेथड क्या होता है, एक बटे दस तोड़ा, कोई दिक्कत नहीं, दस का स्क्वायर किया, अगर दो बरस हैं तो आप दो घात लगाएंगे यानी कि सौ। अब सुनिएगा कैसे करा रहा हूँ, अब सुनिएगा कैसे करा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। पहला स्टेप दस पर घात दो तो आ गया सौ, ये हो गया मूलधन। दूसरा स्टेप दस एक कम, देखना अच्छे से, दस एक कम दस, दस एक कम दस, साधारण ब्याज समान रहती है। जबकि यहाँ पर आता है, आपको पता है ये दूसरे वर्ष वाला पहले वर्ष से उठाता है, एक बटे दस लाख है, यहाँ पर आ जाएगा एक। और ऐसे नहीं करना चाहते तो मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता दूं। पहला स्टेप दस का वर्ग सौ, दस एक कम दस, दस एक कम दस, साधारण ब्याज, और यहाँ पर अंतर आएगा इस अंश का स्क्वायर करने पर एक। अब दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना है, ग्यारह, ग्यारह की वैल्यू कितनी थी एक सौ चौवन, कितने बार कटा था चौदह बार, चौदह रख दीजिए सौ में, आंसर आ जाएगा चौदह सौ। ऐसे भी कर सकते हैं। नेक्स्ट, कई तरीके हैं, ठीक, बहुत टाइम लग जाएगा, लंबी वीडियो हो जाएगी, इसलिए मैं तरीके कुछ कम ही बताऊंगा। अगर मुझे पंद्रह क्वेश्चन कराने होते, दस क्वेश्चन कराने होते तो मैं सबके तरीके चार चार तरीके बता देता मैं आपको, पर अभी बताना ठीक नहीं है। राकेश ने दस हज़ार रुपये की राशि दो अलग अलग स्कीमों एनएससी और पीपीएफ में जमा की है। दस हज़ार रुपये जमा किए हैं दो स्कीम में। पहली स्कीम है एनएससी और दूसरी स्कीम है पीपीएफ। एनएससी में उसने चौदह प्रतिशत से जमा करे हैं, जबकि पीपीएफ में ग्यारह प्रतिशत से जमा करे हैं। और दो वर्ष का कुल ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज उसको मिलता है सत्ताईस छब्बीस रुपये। दो वर्ष का कुल ब्याज कितना मिलता है, सत्ताईस सौ छब्बीस रुपये। अब ये ब्याज मिला है क्योंकि ये प्रतिशत में, ये प्रतिशत में, तो ये भी प्रतिशत में लाना पड़ेगा। ये दस हज़ार रुपये पर मिला है, इंटू हंड्रेड कर दीजिए। कहने का मतलब ये है कि आपको सत्ताईस पॉइंट छब्बीस प्रतिशत का ब्याज मिला है टोटल इन दोनों से। पर आप मुझे एक बात बताइए, ये दोनों धनराशि आपने जो जमा की है वह चक्रवृद्धि ब्याज के टर्म्स में की है, तो यहाँ पर दो बरस का चक्रवृद्धि ब्याज मिलेगा। दो बरस का चक्रवृद्धि ब्याज कैसे निकालते हैं, सक्सेसिव फॉर्मूले से। चौदह चौदह को दो बार लिख लेते हैं, ऐसे ही आपको पता है ग्यारह ग्यारह को दो बार लिख लेते हैं, है ना। और कैसे करते हैं, एक बार जोड़ लेते हैं, चौदह चौदह अट्ठाईस, कोई दिक्कत नहीं है। साथ में चौदह का चौदह से गुणा करते हैं एक सौ छियानवे, सौ का भाग देते हैं वन पॉइंट नाइन सिक्स, फाइनली आता कितना है उनतीस पॉइंट छियानवे प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज मिलेगा अगर चौदह प्रतिशत से दो वर्ष के लिए आप धनराशि या कोई भी स्कीम में पैसा लगा रहे हैं। यहाँ से यहाँ से कितना मिलेगा? ग्यारह ग्यारह बाईस प्रतिशत, और ग्यारह का गुणा ग्यारह से होगा तो आता है एक सौ इक्कीस, one point two one percent और मिल जाएगा। फाइनली इधर मिलेगा कितना? तेईस पॉइंट इक्कीस प्रतिशत। जबकि दोनों जो फंड हैं, जो स्कीम है, उनसे जो प्राप्त हो रहा है कुल मिलाकर सत्ताईस पॉइंट छब्बीस प्रतिशत। लगाएंगे एलिगेशन। अच्छा प्रश्न है, क्वालिटी प्रश्न है, लगाइए भाई, घटा लीजिए। छः में से छः गया आपने कहा ज़ीरो, नौ में से दो गया आपने कहा सात, और यहाँ नौ में से सात गया आपने कहा दो। Two point seven zero percent लगाने की आवश्यकता नहीं है, वो तो कट जाएगा। इसमें से इसको घटाइए, छः में से एक गया आपने कहा पाँच, यहाँ देखिए दो में से दो गया आपने कहा ज़ीरो, यहाँ सात में तीन गया आपने कहा चार। पॉइंट पॉइंट से पॉइंट हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है। फाइनली रेशियो बना लो। रेशियो कैसे बनाएंगे मैं आपको बता रहा हूँ। रेशियो बनाने के लिए आप ऐसा कीजिए, यहाँ पर नौ से काट लीजिए। नौ से काटेंगे तो कितने बार कटेगा? आपने कहा नौ चौक छत्तीस, नौ पंजे पैंतालीस, क्लियर। इसको काट लीजिए, आपने कहा नौ तिया सत्ताईस, ये कट गया, रेशियो आ गया फाइनली तीन अनुपात दो। देख लेते हैं क्या स्क्रीन पर आ रहा है अच्छे से, क्या पूरा विजिबल है स्क्रीन पर? हाँ, अब तक तो ठीक है, तीन अनुपात दो। इसका मतलब यह है कि एनएससी में आपने पैसा तीन यूनिट लगाया था, जबकि पीपीएफ में दो यूनिट लगाया था, और दोनों मिलाकर आपने पैसा पाँच यूनिट लगाया था, जो कि किसके बराबर था? दस हज़ार। पाँच से दस हज़ार कितने बार कटेगा? आपने कहा दो हज़ार बार। किसका पूछा है? पूछा है एनएससी में पैसा कितना लगाया गया था, एनएससी में, यानी कि इसमें, यानी कि इसमें। आप दो हज़ार रख दीजिए, आंसर आएगा छः हज़ार रुपये, यानी कि एनएससी में आपने छः हज़ार रुपये निवेश किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, धांसू प्रश्न है चक्रवृद्धि ब्याज में। अगर मैं बताऊं सबसे ज़्यादा कैलकुलेटिव चैप्टर है वह है चक्रवृद्धि ब्याज। इससे ज़्यादा कैलकुलेटिव चैप्टर है नहीं इस किताब में, बहुत कैलकुलेटिव चैप्टर है। पांचवा प्रश्न देखिए, वह निश्चित धनराशि क्या होगी, क्या होगी जो दो वर्षों में साढ़े बारह प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से अड़सठ सौ रुपये हो जाती है। मिश्रित धन दिया है ये नहीं, इसकी लैंग्वेज गलत है, हो जाती है मतलब चक्रवृद्धि ब्याज की दर से इतनी हो जाती है। वैसे अगर ये लिखता हो जाती है तो इसका मतलब मिश्रित ही होता है, इसने गलत लिखा है, चक्रवृद्धि ब्याज इतनी होती है, चक्रवृद्धि ब्याज, तो ये चक्रवृद्धि ब्याज दी गई है साढ़े बारह प्रतिशत की दर से। आप ऐसे उड़ा देंगे, कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। साढ़े बारह प्रतिशत होता है एक बटे आठ, कोई दिक्कत नहीं। इसका मतलब यहाँ पे लिखना है आपको मूलधन, यहाँ पे लिखना है मिश्रधन, और यहाँ पर समय आपका दो बरस। दो बरस का मतलब पहले बरस आठ मूलधन है तो आठ में एक ब्याज मिलकर नौ, और ऐसा ही प्रोसेस दो बार होगा दो बरस के लिए। क्लियर? फाइनली आप मुझे बताने की कोशिश कीजिए, अट्टू अट्टू चौंसठ से नब्बे नब्बे इक्यासी मिश्रधन हो गया, कितने का ब्याज बना? आपने कहा सत्रह यूनिट का, और सत्रह का ब्याज बना है, उसी की वैल्यू सिक्स एट डबल जीरो के बराबर है। कटेगा कितने बार? आपने कहा सत्रह चौक अड़सठ, चार सौ बार। क्या निकालना है आपको? निकालना है निश्चित धनराशि मूलधन, चार सौ इसमें रख दीजिए। आंसर कितना आएगा? आपने मुझसे कहा आंसर आपका आने वाला है कितना? Two five six zero zero. Clear? कोई दिक्कत नहीं है। पच्चीस हज़ार छः सौ, जो कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर सिक्स, बीस हज़ार छः सौ नौ, बड़ा कीजिए इसे पहले तो, ठीक है। बीस हज़ार छः सौ नौ रुपये धनराशि को ए और बी के बीच बंटवारा करना है। ए और बी के बीच बंटवारा करना है, और बंटवारा होगा वह इस तरीके से होगा कि तीन प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से होगा और सात वर्ष के बाद ए को प्राप्त मिश्रधन समान दर से नौ वर्ष बाद बी को प्राप्त मिश्रधन के बराबर होगा। यानी कि ए को ए को जो पैसा मिलेगा वह सात वर्ष बाद मिलेगा। वैसे एक बात बताऊं मैं आपको, अगर मैं यहाँ पे लिख दूं तीन प्रतिशत का मतलब क्या है, आपको पता है तीन प्रतिशत आपका ब्याज है और इसमें हंड्रेड परसेंट जुड़ जाएगा, यानी कि आपको पैसा मिलेगा मिश्रधन के तौर पर एक सौ तीन परसेंट। एक सौ तीन को मैं कैसे लिख सकता हूँ, एक सौ तीन बटे सौ, जो कि एक साल में, यानी कि एक साल में कोई भी धन सौ से एक सौ तीन हो जाएगा ब्याज इंक्लूड करके, जबकि ए का धन सौ से एक सौ तीन तो हो रहा है, सौ से एक सौ तीन तो हो रहा है एक साल में नहीं सात साल में, जबकि बी का धन सौ से एक सौ तीन तो हो रहा है पर नौ साल में। आप मुझे एक बार बताइए, और जो भी धन हो रहा है, मिश्रधन हो रहा है, वो आपस में बराबर है, लिखा है, तब मैंने ये चिन्ह लगाया। देखो क्या कर लेंगे, ये सात घात इसमें से कट जाएंगी, बचेंगी दो घात। फाइनली आप कैसे करेंगे, ए बराबर बी, ओके, यहाँ बचेगा एक सौ तीन गुणा एक सौ तीन दो बार, बट्टे बचेगा सौ गुणा सौ।
बी को इधर ले जाऊं मैं, हाँ, तो ए को मिलेगा इतनी धनराशि, बी को मिलेगी इतनी, इसका गुणा कर लेते हैं। वर्ग कैसे करते हैं मैं आपको सिखाता हूँ। ये है 103 का वर्ग, 100 से कितना ज़्यादा, 3 ज़्यादा, 3 का वर्ग आपको पता है 0 9, 3 का वर्ग 9 और 3 ही संख्या में जोड़ देंगे आ जाएगा 106, हो गया इसका गुणा। बट्टे में 100 का गुणा 100 से करेंगे तो आएगा 10,000। इसका मतलब ए को धनराशि इतनी मिलती है और बी को इतनी। एक्चुअल में देख लेते हैं, ये तो रेशियो में है, एक्चुअल में इन दोनों का जोड़ ही मिलता होगा टोटल धनराशि के, तो इनको जोड़िए तो आएगा 20,609 और एक्चुअल में आपको 20,609 ही मिल रही है। कितने बार कटेगा, एक बार, एक बार इसमें रख दीजिए, एक बार इसमें रख दीजिए। किसकी पूछी है, किसकी पूछी है, ए और बी का बंटवारा, ये आंसर आएगा दोनों, एक आएगा 10,609, अगला आएगा 10,000। देख लेते हैं आंसर, ऑप्शन चेक कराइए, ऑप्शन क्या कहते हैं। तो पहला आंसर है 10,609 और 10,000, यही करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सभी क्वेश्चन कैलकुलेटिव है भैया, गुस्सा में बनाते हैं पेपर रेलवे वाले इसका चक्रवृद्धि ब्याज का। ये सेम क्वेश्चन आ गया भाई, पीपीएफ और एनएससी जो मैंने करा चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न इसको देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे छोटा। 20,000 रुपये 40% की दर से वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर तीसरे वर्ष के लिए ब्याज की राशि क्या होगी? तीसरे वर्ष के लिए मैं आपको डायरेक्ट बता दूं, डायरेक्ट कराता हूं। कितने रुपए आपके पास? 2000 रुपये। ओके, जब मैं पहले वर्ष की बात करूं आपसे, ठीक, 40% की धनराशि आपके जेब में आएगी ब्याज के तौर पर, और पहले वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज समान होता है, तो 40% निकालो इसका, चार दूनी आठ, आठ सौ रुपये। तो पहले वर्ष आपको ब्याज के तौर पर 800 रुपये मिलेंगे, सिर्फ पहले वर्ष। अब आते हैं दूसरे वर्ष पर। दूसरे वर्ष पर कितने मिलेंगे? आपकी दर कितनी है? 40% है ना, तो आप 40% 800 तो मिलेंगे मिलेंगे यहाँ पर, ये तो साधारण ब्याज रहता ही है। पहले वर्ष जो मिलते हैं वो हर साल मिलते ही रहते हैं, इतने तो मिलेंगे मिलेंगे, जबकि, जबकि दूसरे वर्ष वाला पहले वर्ष से, पहले वर्ष से पैसा और उठा लेगा 40% से। 40% इस पर लगा दीजिए, आठ सौ बत्तीस, तीन सौ बीस रुपये। तो देखिए पहले वर्ष में इतने मिले, दूसरे वर्ष में कितने मिले? 800 तो मिलेंगे ही मिलेंगे, जबकि दूसरे वर्ष वाला पहले वर्ष से उठा लेगा 40% पे। तीसरे वर्ष में कितने मिलेंगे? तीसरे वर्ष वाला 800 तो मिलेंगे ही मिलेंगे, दो हज़ार पर चालीस प्रतिशत तो मिलेगा ही मिलेगा, जबकि तीसरा वर्ष वाला दूसरे और पहले से उठा लेगा। मतलब इससे, इससे और इससे। अगर इससे उठाएगा तो तीन सौ बीस, आठ सौ का चालीस प्रतिशत तीन सौ बीस, इससे उठाएगा तीन सौ बीस और इससे उठाएगा, आप इसका चालीस प्रतिशत निकालिए तो तीन सौ बीस का चालीस प्रतिशत जीरो जीरो। कहने का मतलब चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, एक सौ अट्ठाईस। जोड़ लीजिए भैया, तीसरे वर्ष का पूछा ये आंसर आ जाएगा जो कि है पंद्रह सौ अड़सठ। जोड़ लिया, ऑप्शन सी करेक्ट है। अगला प्रश्न, क्या फॉर्मूला लगाऊं मैं इसमें? और फॉर्मूला लगा भी सकता था। पिछला क्वेश्चन थोड़ा दिखाने की कोशिश करेंगे। बच्चों को बता दूं कि अगर दूसरी ट्रिक भी आजमाई जाए तो मैं अपनी शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं, खुद की शॉर्ट ट्रिक बताऊं, आपको देखने को नहीं मिलेगी, बता रहा हूं। यहाँ चालीस प्रतिशत है, कैसे तोड़ सकते हैं? दो बट्टे पाँच, बीस से चालीस कटेगा दो बार, सौ कटेगा पाँच बार। कितने वर्ष के लिए? तीन वर्ष के लिए ऐसे लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखना अच्छे से, आपको तीसरे वर्ष के लिए, तीसरे वर्ष के लिए ब्याज चाहिए, सिर्फ तीसरे वर्ष का, तीनों का नहीं, तीसरे का। तो तीसरे में कितनी मिलेगी? दो। और इससे पहले, इससे पहले आपको पता है कि जो भी धनराशि होगी वह मिश्रधन बन चुकी होगी, है ना, जब आप तीसरे वर्ष पर आए तो ये मिश्रधन बन के सात हो जाएगा, ये भी मिश्रधन बन के सात यूनिट। कैसे? पाँच और दो सात, पाँच और दो सात, और इससे केवल ये वाला चाहिए, यही आंसर है। पर मूलधन कितना है? पाँच पाँच पाँच, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस की वैल्यू है दो हज़ार। कितने बार कटेगा? सोलह बार, सोलह रख दीजिए इसमें, आ गया पंद्रह सौ अड़सठ, हो गया लो। ठीक, अगला क्वेश्चन। कई तरीके हैं भाई, मैं तरीके कम बता के चलूँगा, किताब करानी है इसलिए, नहीं तो एक ही वीडियो पाँच घंटे का बनेगा, पचास क्वेश्चनों का। अगला प्रश्न हम आ रहे हैं आपकी स्क्रीन पर, आपको देखने को मिल सकता है। अगला प्रश्न लगाया जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, देखिए क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये दिखा दीजिए, नौवा है, अब लगाइए, बड़ा कीजिए। सोलह हजार चार सौ रुपये की राशि उधार ली गई है, ठीक है, इसे पाँच प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से समान वार्षिक किस्तों में, दो किस्तों में चुकाया जाना है। वार्षिक किस्त ज्ञात कीजिए, मतलब भुगतान ज्ञात कीजिए वार्षिक। कैसे करना है? स्टेप फर्स्ट, पाँच प्रतिशत सबसे पहले आप दर को तोड़ेंगे। दर है आपकी पाँच प्रतिशत, पाँच प्रतिशत को आप कैसे तोड़ सकते हैं फ्रैक्शन फॉर्म में? पाँच बट्टे सौ मतलब एक बट्टे बीस।
अब सुनिएगा अच्छे से, आपको लिखना कैसे है। अगर आपका मूलधन 20 है तो 20 में एक की ब्याज मिलकर 21 यूनिट हो रहा है आपका मिश्रधन। पर यहाँ पर करना कैसे है, करना कैसे, ध्यान रखना, आपको यहाँ लिखना है, यहाँ पर लिखना है देय राशि, यहाँ पर प्रत्येक किस्त, यानी कि अगर देय राशि 20 थी तो प्रत्येक किस्त का मान था 21, आपको एक जोड़कर 21 देना था। पर ऐसा जो काम हुआ है दो बरस के लिए हुआ है। किस्त के सवाल कैसे निकालते हैं ध्यान रखना, आपको पता है कि पहले साल के लिए या पहले भुगतान के लिए एक एक घात लगानी है। अगर दो किस्तें हैं तो अगली बार दो दो घात लगानी है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्योंकि आपकी, आपकी जो चक्रवृद्धि ब्याज होती है वह ब्याज के ऊपर ब्याज लगती है और सक्सेसिव होती है। सक्सेसिव का मतलब होता है कि गुणा में गुणा कर देंगे, सक्सेसिव का मतलब होता है गुणा में गुणा कर देंगे। फाइनली मुझे बताओ यहाँ पर प्रत्येक किस्त समान है क्या? प्रत्येक किस्त तो समान होनी चाहिए। यहाँ किस्त कितनी है? आपने कहा 21, यहाँ क्या है 21 का स्क्वायर, ये तो गलत बात है। तो हमेशा ऐसे सवालों में किस्त समान कर लेंगे। तो यहाँ 21 का गुणा कर लीजिए, अगर इक्कीस का गुणा इसमें किया है तो इसके साथी को देना पड़ेगा। जैसे ही ऐसा काम करते हैं हो जाता है सेटिस्फाइड। देय राशि पहले साल कितनी थी? आपने कहा, आपने कहा 420, जबकि दूसरे वर्ष कितनी थी 400, जबकि कुल देय राशि कितनी है? आपने कहा 820। कुल देय राशि कितनी है 820, जबकि प्रत्येक किस्त का मान कितना है 441। किसी एक को उठा लीजिए। यहाँ पर क्या पूछ रहा है, यहाँ पर कह रहा है कि 16,400 देय राशि है, 820 का मान है 16,400। काट लीजिए, ये कटेगा कितने बार? आपने जीरो से जीरो काट लिया, ये कटेगा 20 बार। पुटिंग वैल्यू 20 आ गई, प्रत्येक किस्त का मान निकालना है, आंसर आ जाएगा 8820, जो कि ऑप्शन नंबर D करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, अच्छे से सुनिएगा, लैंग्वेज क्या कहती है। एक महिला प्रत्येक वर्ष के प्रारंभ में 5% चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर 200 रुपये का निवेश करती है। इसका मतलब पहले साल के प्रारंभ में 200 रुपये निवेश किए, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। उस पर 5% का चक्रवृद्धि ब्याज का पैसा मिला, कोई दिक्कत नहीं, 5% चक्रवृद्धि ब्याज का पैसा मिला और चक्रवृद्धि ब्याज का पैसा मिलेगा 5%, वह धनराशि हो जाएगी 105% पहले वर्ष के अंत में। 105% निकालें इसका तो कितना होगा? आपने कहा 210 रुपये। क्लियर? यानी कि एक वर्ष के अंत में 200 रुपये जो महिला ने स्टार्टिंग में लगाए थे 210 रुपये हो जाते हैं 5% से। फिर महिला क्या करती है, दूसरे वर्ष के अंत में उसकी कुल धनराशि कितनी हो जाएगी। यह महिला प्रत्येक वर्ष के प्रारंभ में पाँच प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो सौ रुपये लगाती है। पहले वर्ष के प्रारंभ में दो सौ लगाए, पाँच प्रतिशत का ब्याज लेकर एक सौ पाँच प्रतिशत हो गई, मतलब दो सौ दस। अब दूसरे वर्ष के प्रारंभ में वह धनराशि बन कितनी गई है, दो सौ दस। अब इसमें भी दो सौ दस रुपये लगाएगी, सॉरी दो सौ रुपये लगाएगी, जिससे कितने हो जाएंगे, चार सौ दस रुपये हो जाएंगे। और इस पर भी पाँच प्रतिशत का चक्रवृद्धि ब्याज लेकर धनराशि एक सौ पाँच प्रतिशत प्राप्त करेगी और ये आपका आंसर होगा। क्लियर? कितना आ रहा है, चार सौ दस गुणा कर लेते हैं इसको, परसेंट सौ नीचे जाएगा, काटा पीटी करेंगे, पाँच से काटेंगे इसको तो कटेगा ये कितने बार, पाँच से एक सौ पाँच कितने बार कटता है बाल को, आपने मुझसे कहा इक्कीस बार, जबकि बीस बार सौ कटता है, जीरो से जीरो कट जाएगा, इकतालीस गुणा इक्कीस बटे दो। आपको पता है पॉइंट में आंसर आएगा, पॉइंट में तो एक ही आ रहा है चार सौ तीस पॉइंट पाँच, तो यही आएगा, गुणा करने से मतलब ही नहीं है, कर लो तो यही आना है। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है, ग्यारहवां, देखिए, किसी निश्चित धनराशि को चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश किया गया दो वर्षों के लिए चार प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से राशि तीन सौ अड़तीस हो जाती है, राशि निकालिए। यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट साल है चार प्रतिशत, चार प्रतिशत होता है चार बट्टे सौ, मतलब एक बट्टे पच्चीस। यानी कि अगर आपका पहले साल मूलधन पच्चीस यूनिट था, एक यूनिट की ब्याज लेकर मिश्रधन हो गया छब्बीस यूनिट, जबकि कहानी दो वर्षों की है, तो एक और बार साइकिल बनेगी ऐसे ही। फाइनली आपका मूलधन पच्चीस गुणा पच्चीस और मिश्रधन छब्बीस गुणा छब्बीस, और जो मिश्रधन हुआ है देखिए ब्याज की दर से ये राशि इतनी हो जाती है, यानी कि ये जो मिश्रधन हुआ है वह तीन सौ अड़तीस के बराबर है एक्चुअल में। काट लीजिए, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस, बचेगा कितना सात, तेरह छः अठहत्तर, छब्बीस से छब्बीस कट जाएगा, यहाँ दो की वैल्यू आ जाएगी एक, यहाँ एक की वैल्यू आ जाएगी एक बट्टे दो, पुटिंग वैल्यू एक बट्टे दो है, रख देना है इसमें, और छः सौ पच्चीस का आधा होगा तीन सौ बारह पॉइंट पाँच, जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न क्या कहता है देखिए बारहवां, एक राशि बीस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज पर दो वर्षों के लिए निवेशित की जाती है। यदि ब्याज अर्धवार्षिक आधार पर देय हो तो इस पर ब्याज के वार्षिक आधार पर देय होने की तुलना में चार सौ बयासी रुपये अधिक मिल जाते हैं। कहने का मतलब यह है, कि एक बार यह राशि वार्षिक है और एक बार अर्धवार्षिक है। कहने का मतलब एक बार ब्याज वार्षिक पे मिल रहा है, एक बार अर्धवार्षिक पे मिल रहा है। जब वार्षिक पे मिल रहा है तो 20% है, ठीक। जब वार्षिक पर मिल रहा है तो ब्याज कितना है, 20% चक्रवृद्धि ब्याज पर दो वर्षों के लिए निवेशित की जाती है। तो दो वर्षों के लिए साइकिल कितनी बनेगी, 20-20% की दो। और इसके लिए मैंने आपको समझाया है कैसे, 20 और 20 40%, फिर 20 का गुणा 20 में करते आता है चार सौ बट्टे सौ परसेंट, और यहाँ से चार और मिल जाएगा, फाइनली 44% होगा। कितना, 44% चक्रवृद्धि ब्याज 20% की वार्षिक दर से। ओके, अब अर्धवार्षिक दर से आपको पता है अर्धवार्षिक की दर से क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट जो 20% आ रही थी 12 महीने की, 6 महीने की कितनी हो जाएगी, आधी, यानी कि 10%। 10% आपको ये पता होना चाहिए साइकिल कितनी बनेगी। आप मुझे बताइए छः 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 महीने की साइकिल दो साल में कितनी बनेगी, छः महीने छः महीने छः महीने छः महीने चौबीस महीने होते हैं दो साल में, साइकिल बनेंगे चार। और आपको आता नहीं है साइकिल निकालना तो मैं बताता हूँ साइकिल कैसे निकालते हैं। कुल समय कितना है, दो बरस, दो बरस का मतलब होता है चौबीस महीने, जबकि आपकी चक्रवृद्धि ब्याज दे किस पर है, अर्धवार्षिक यानी छः महीने पर। साइकिल बनेंगी चार, बना दी। अब मैंने आपको रटवाया था स्टार्टिंग में दस प्रतिशत से चार वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होता है, छियालीस पॉइंट इकतालीस परसेंट। निकालना नहीं है, निकालोगे तो नहीं हो पा रहा पेपर में सिलेक्शन। अब इन दोनों का अंतर कितना है, आपने मुझसे कहा two point four one percent और वही अधिक है, कितने के बराबर, चार सौ बयासी। पॉइंट हटाएंगे, पॉइंट के बाद दो अंक हैं, पॉइंट के बाद कितने अंक हैं, दो अंक हैं, इधर राइट में दो जीरो लगा देंगे, दो सौ इकतालीस से कट जाएगा दो बार दो सौ बार, और परसेंट के दो जीरो चिपका देंगे, आंसर आएगा बीस हज़ार, जो कि ऑप्शन नंबर देखिए, ऑप्शन चेक कराइए, बीस हज़ार ऑप्शन बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, अभी N T P C C B T two हुआ है, ऐसे ही प्रश्न आए हैं, अर्धवार्षिक, छमाही, आठ मासिक, ये सब, इसको देख लेंगे अच्छे से क्या कहता है। एक व्यक्ति ने नौ प्रतिशत साधारण ब्याज पर धनराशि उधार ली है, साधारण ब्याज पर, इसे तीन वर्षों के लिए दस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश किया है। सुन लीजिए, अगर ये साधारण ब्याज पर उधार लेगा नौ प्रतिशत तो इसे चुकता करना पड़ेगा नौ प्रतिशत के हिसाब से तीन साल में, तो ये चुकता करेगा सत्ताईस परसेंट। पर ये निकला स्मार्ट, इसने इसी धनराशि को दस प्रतिशत पर चक्रवृद्धि ब्याज से उठा दिया, देखिए निवेश किया, तीन वर्ष बाद उसे उन्नीस सौ बावन रुपये का लाभ हुआ। लाभ कैसे होगा? दस प्रतिशत से उठा रहा है तीन साल में, कितने साल में? तीन साल में। पर चक्रवृद्धि ब्याज कैसे लगता है? सक्सेसिव लगता है। और तीन साल का रटवा दिया है, कितना होगा? तैंतीस पॉइंट एक प्रतिशत होगा चक्रवृद्धि ब्याज। स्टार्टिंग में आपको रटवा दिया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, और रटना ही पड़ेगा दस का तो, ठीक। लाभ कितना हुआ है भैया? जमा करना पड़ेगा इसको सत्ताईस, जबकि इसको मिलेगा तैंतीस पॉइंट एक। लाभ कितने का होगा? आपने घटा दिया, लाभ होगा सिक्स पॉइंट वन परसेंट का, ठीक। और जो लाभ हुआ है वही उन्नीस बावन रुपये के बराबर है। धनराशि कितनी है, कैसे करना है आपको दिखा देते हैं। पॉइंट हटाया, जीरो लगा दिया, काटना तो पड़ेगा ही। इकसठ तिया एक सौ तिरासी, कितने? एक सौ तिरासी तिया। बचेंगे कितने? आपने कहा दो, एक और दो, इकसठ दूना, इकसठ दूना कहने का मतलब तीन सौ बीस और परसेंट का दो जीरो आ जाएगा बत्तीस हजार आंसर। देखिए ऑप्शन, ऑप्शन चेक कराइए, बत्तीस हजार बी करेक्ट है। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन, चौदहवां प्रश्न क्या कहता है, बड़ा कीजिए स्क्रीन पर। दो साल के लिए निवेश की गई धनराशि जिसे 20 प्रतिशत वार्षिक दर से वार्षिक आधार पर चक्रवृद्धि किया जाना है, परिपक्व पर यानी कि मिश्रधन होता है, ये जो परिपक्वता होता है वो मिश्रधन बन जाता है, परिपक्वता पर तीन सौ चौबीस रुपये बन जाती है। निवेश की गई धनराशि कितनी है? बीस प्रतिशत की दर है, आप रेशियो लगा लीजिए, बीस प्रतिशत बीस बट्टे सौ मतलब एक बट्टे पाँच, कहने का मतलब अगर पहले साल मूलधन पाँच था, एक ही ब्याज लेकर छः, कंफर्म। यहाँ कितना बरस है? दो बरस। ये जो आपका, जो आपका प्रोसेस चला सेम दो बरस के लिए चला। फाइनली पच्चीस से धनराशि हो गई आपकी छत्तीस, और छत्तीस की वैल्यू कितना है? तीन सौ चौबीस के बराबर। कितने बार कटेगा? नौ बार, नौ इसमें रख दीजिए, दो सौ पच्चीस करेक्ट आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर चेक कराइए, ऑप्शन, ऑप्शन प्लीज चेक कराइए, ऑप्शन D करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब जो छोटे छोटे क्वेश्चन होंगे देखेंगे आप कर सकते हैं कि नहीं। यहाँ पर देखिए पंद्रहवां क्वेश्चन, श्याम आठ प्रतिशत प्रतिवर्ष वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो वर्षों के लिए एक्स रुपये जमा कराता है, ठीक है, जो बहत्तर हज़ार नौ सौ रुपये है। फिर एक्स का मान गलत लिखा है, जो इतने हो जाते हैं, लैंग्वेज गलत है। रेट कितनी है आपको पता है आठ प्रतिशत, आठ प्रतिशत की फ्रैक्शन तोड़ लीजिए, चार से दो बार और सौ कटेगा पच्चीस बार। यहाँ लिखिए आप मूलधन प्रिंसिपल, यहाँ लिखिए अमाउंट। पच्चीस अगर पहले साल के लिए मूलधन है, दो ब्याज लेकर सत्ताईस, और ये चलेगा आपका प्रोसेस दो बरस के लिए, पच्चीस से सत्ताईस। कहने का मतलब छः सौ पच्चीस अगर मूलधन है तो सात सौ उनतीस हो जाएगा आपका अमाउंट मिश्रधन, और मिश्रधन हो गया सात सौ उनतीस डबल जीरो, कटेगा सौ बार, दो जीरो यहाँ चिपका दीजिए, आंसर आएगा बासठ हज़ार कितना पाँच सौ, जो कि ऑप्शन नंबर D करेक्ट है। अगला प्रश्न देखिए, बहुत अच्छे से देखना है आपको। अब इसमें हम लगाएंगे भैया अप्रॉक्स आंसर, कैलकुलेशन नहीं बनेगी इसकी। एक व्यक्ति तीन वर्ष के लिए सात प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से एक बैंक, सात प्रतिशत का रेशियो कहाँ से लगाएंगे, सात बट्टे सौ, सौ से एक सौ सात, खत्म नहीं, तो इसमें लगाएंगे हम ट्रिक वाला वही फॉर्मूला। तीन वर्ष के लिए सात प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से एक बैंक में निश्चित राशि उधार लेता है। यदि वह कुल ब्याज के रूप में इतने रुपए भुगतान करता है तो उधार ली गई धनराशि। देखिएगा सात प्रतिशत पहले साल, दूसरी साल सात प्रतिशत, तीसरी साल सात प्रतिशत। कैसे करना है, शॉर्ट ट्रिक कहता है सात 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 इक्कीस, दशमलव लगाइए चार खाने परसेंट। पहले तो इनका तीनों का गुणा कर दीजिए, आएगा तीन सौ तैंतालीस, पीछे से भरिए तीन सौ तैंतालीस भर दिया, दो खाने छोड़ दीजिए। अगला स्टेप क्या है, सत्तू सत्तू उनचास, पहले का दूसरे से गुणा, दूसरे का तीसरे से गुणा उनचास, और तीसरे का पहले से। क्लियर, उनचास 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 कितना आएगा वन फोर्टी सेवन। अब एक सौ सैंतालीस फिल करना है आपको दो खाने छोड़कर, सात चार एक। फाइनली चक्रवृद्धि ब्याज कितनी बनेगी, तीन चार जीरो पाँच पॉइंट बाईस। अब जो बच्चा स्मार्ट होगा, होशियार होगा, वो समझ जाएगा कि यहाँ पर पाँच के बाद जीरो आ रहा है, कोई मान्य नहीं है, यानी कि ये आ गया साढ़े बाईस प्रतिशत। क्लियर, साढ़े बाईस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज बनी है, जिसकी वैल्यू किसके बराबर है, पिचासी नौ सौ छियासठ। मैं अप्रॉक्स आंसर उठा रहा हूँ, दूर दूर है आंसर, इसलिए समझिए, वैसे आंसर नहीं आने वाले हैं इनके, कोई दिक्कत नहीं है। क्या मैं साढ़े बाईस को पैंतालीस का आधा लिख दूं? आपने कहा हाँ जी लिख दो। क्या मैं नौ से काट लूँ, नौ पंजे पैंतालीस, नब्बे नब्बे इक्यासी बचेगा कितना यहाँ चार, नौ पंजे पैंतालीस बचेगा चार, नौ पंजे पैंतालीस बचेगा एक, नौ अच्छे शून्य ना, नौ एकम नौ बचेगा सात, बचेगा सात, कोई दिक्कत तो नहीं। अगर सात बचा है मतलब सत्तर, नौ अट्ठे बहत्तर, अट्ठे तक लिख लेता हूँ मैं, पॉइंट आठ।
कोई दिक्कत नहीं है। दो का गुणा कर लीजिए, कितने गुणा, दो का, दो का गुणा करेंगे तो कितना आएगा, दो अट्ठे सोलह की छः, अस्सी बचे एक, दो एकम दो और एक तीन, दो पंजे दस की जीरो, अस्सी बचे एक, दो पंजे दस जीरो ग्यारह एक, और दो नौ अठारह उन्नीस, उन्नीस। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। अभी भी कुछ रह गया है, पाँच से काटना रह गया है, पाँच से काट लीजिए, एक यूनिट का मान आ जाएगा। पाँच से काटिए इसको, पाँच से काटिए। अभी परसेंट के दो जीरो भी रह गए हैं, ध्यान रखना। पाँच तिया पंद्रह, बचेगा कितना चार, पाँच अट्ठे चालीस, बचेगा कितना एक, पाँच दूनी दस, अरे तीन सौ बयासी आ रहा है, जीरो जीरो, अरे ये देख लीजिए, बाद में जो लगा देंगे, बस ऑप्शन भी करेक्ट है। ऐसे ही करना है आपको, आंसर उठाना है ऐसे ही। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न, इसमें भी कैलकुलेशन है। ए ने एक बैंक में निश्चित राशि आठ प्रतिशत ब्याज की दर पर लेता है, आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज लेता है, वार्षिक तौर पर, जिसमें ब्याज छमाही में चक्रवृद्धि होता है। क्लियर, एक बार पढ़ लेते हैं। ए एक बैंक से निश्चित राशि आठ प्रतिशत ब्याज की दर पर लेता है, जिसमें ब्याज छमाही में चक्रवृद्धि होता है। यदि उसने डेढ़ वर्ष के पश्चात इतने रुपए अदा किए हैं तो मूलधन क्या होगा। अगर मैं आपको कहूँ कि ये वार्षिक है तो छमाही का कितना होगा, तो आपने कहा छमाही का हो जाएगा आधा, चार प्रतिशत। और साइकिल कितनी बनेगी, टोटल समय दिया है डेढ़ वर्ष, डेढ़ वर्ष, डेढ़ वर्ष का मतलब होता है अठारह महीने। और साइकिल कैसे निकालते हैं, अठारह महीने और यहाँ छमाही दी है, साइकिल बनेगी तीन, चार प्रतिशत, चार प्रतिशत, चार प्रतिशत, कोई दिक्कत नहीं है। मूलधन पूछा गया है, या तो आप रेशियो लगा लीजिए या डायरेक्टली भी कर सकते हैं, पर मैं आपसे कहता हूँ रेशियो से नहीं आएगा। आपको कैसे करना है मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि रेशियो से लगाएंगे पच्चीस से छब्बीस, पच्चीस से छब्बीस बहुत बड़ा हो जाएगा, नहीं वैसे नहीं करना आपको। आप लगाइए शॉर्ट ट्रिक, चार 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 बारह पॉइंट चार खाने परसेंट। कैसे करना है, पहले गुणा कर लीजिए, आपने कहा कितना आएगा चौंसठ, पीछे से भर दीजिए। फिर चार चौक सोलह, चार चौक सोलह और चार चौक सोलह, अड़तालीस आ जाएगा दो खाने छोड़कर। फाइनली कितना आ रहा है बारह पॉइंट चार आठ छः चार। अब मैंने आपको स्मार्ट बनाया है, ये आठ है तो एक दे दीजिए, ये ख़त्म कर दीजिए। इसको पढ़ सकते हैं साढ़े बारह, और साढ़े बारह प्रतिशत जो चक्रवृद्धि ब्याज में मिलती है यदि उसने डेढ़ वर्ष के पश्चात इतना अदा किया है तो अदा करना मतलब मिश्रित धन ये हो जाएगा एक सौ बारह पॉइंट पाँच, जिसकी वैल्यू one ninety six eight five one के बराबर है। क्या एक सौ बारह को, क्या एक सौ बारह पॉइंट पाँच को मैं ये कह सकता हूँ ये दो सौ पच्चीस का आधा है?
जिससे होगा क्या, मैं काट सकता हूँ, किससे काटूंगा, अगर मैं इसको जीरो पढ़ लूँ कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, ऑप्शन दूर दूर है, आंसर आ जाएगा। पच्चीस से नौ बार, पच्चीस से काटते हैं, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर बचेगा इक्कीस, पच्चीस अट्ठे दो सौ बचेगा अठारह, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर बचेगा दस और पच्चीस चौक। फाइनली नौ से काटो, जितना कट जाए उतना काट दो। नौ अट्ठे बहत्तर बचेगा कितना छः, नौ सत्ते तिरसठ बचेगा कितना, आपने कहा पाँच, नौ छः चौवन, दो का गुणा कर दो और परसेंट के दो जीरो दे दो, दो का गुणा करो, छः दूनी बारह की दो, हासी बची एक, दो सत्ते चौदह एक पंद्रह की पाँच, हासी बची एक, दो अट्ठे सोलह एक सत्रह और दो जीरो लगा दो। ये आंसर है सत्रह बावन जीरो जीरो, सत्रह बावन जीरो जीरो। अब मुझे एक बात बताइए, किसके पास है? वन सेकेंड, वन सेकेंड, दिखाइए ऑप्शन, दिखाइए ऑप्शन, दिखाइए। सत्रह, ये नब्बे है, ये सत्रह पचास है, तो ये बावन इसी के पास है, यही ऑप्शन करेक्ट है, ऑप्शन बी। अप्रॉक्स आंसर उठा रहे हैं। अगला प्रश्न करते हैं, ऐसे ही उठाना वरना कैलकुलेशन नहीं हो रही। कैलकुलेशन ना तो आपसे होगी एग्जैक्ट, ना ही पेपर में मुझसे होगी, ऐसे ही उठाना है। क्यों कह रहा हूँ मैं खुलेआम, भाई बात सही है, जो सच है वो सच है। पेपर में हमें एक दो मिनट मिलता है, ऐसे सवालों में दो मिनट लगा सकते हैं। अब आप कहें कि आप दस मिनट खा जाएं तो मुझे नहीं लगता ये इतना इंपॉर्टेंट है सवाल, छोड़ ही दो फिर तो। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए क्या कहता है। अब यहाँ पर भी कहानी क्या है, देखो पॉइंटों की है। अब मैंने स्टार्टिंग में आपको वीडियो स्टार्ट हुई थी चार का भाग बताया था, वही लगेगा इसमें। कैसे करना है, थोड़ा छोटा कीजिए, बस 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 बड़ा कर दीजिए थोड़ा सा। श्रीमान अखिल ने फिक्स्ड डिपॉजिट में तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये जमा किए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बीस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर छः माह का कुल धन ज्ञात करना है। यहाँ पर रेट जो है ना वार्षिक है, आपकी दर वार्षिक है, कितनी है बीस प्रतिशत, मतलब बारह महीने की, मतलब बारह महीने की। ये हमसे कहता है छः माह का कुल धन ज्ञात कीजिए, छः माह, वह आपसे कह रहा है छः माह में कुल धन कितना हो जाएगा वह निकालना है, जबकि प्रत्येक, देखिए ब्याज प्रत्येक तीन माह पर संयोजित है, तो जो ब्याज है वह वार्षिक नहीं संयोजित है, वह तीन महीने पर संयोजित है, तीन महीने पर। अब आपको पता है बारह से तीन होना, कहने का मतलब एक बटे चार करना पड़ेगा आपको दर को, तो दर का एक बटे चार कर लीजिए, दर आ जाएगी पाँच प्रतिशत। अब साइकिल कितनी बनेगी, आपको पता है यहाँ पर कुल समय छः महीने है, जबकि आपने ब्याज संयोजित की है तिमाही, तो साइकिल बनेगी दो, पाँच पाँच प्रतिशत की।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ओके, अब मुझे बताइए रेशियो बना ले। पाँच प्रतिशत क्या होता है, एक बटे बीस, यहाँ मूलधन लिखिए और यहाँ लिखिए मिश्रधन। बीस से इक्कीस, बीस से इक्कीस, चार सौ से चार सौ इकतालीस। जबकि सुनिए यहाँ पर दिया क्या है, श्रीमान अखिल ने फिक्स्ड डिपॉजिट में तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये जमा किए हैं, तो यहाँ जमा किए हैं चार सौ की वैल्यू तेरह हज़ार पाँच सौ। निकालना क्या है, मिश्र धन आपको कितने हो जाएंगे, जीरो से जीरो काट लो, एक यूनिट की वैल्यू आ जाएगी एक सौ पैंतीस बटे चार। किस में रखना है, इसमें एक सौ पैंतीस बटे चार। अब मुझे एक बात बताइए, इकाई का अंक पकड़िए, पाँच एक कम पाँच, बट्टे में कितना आ रहा है चार। अगर इसमें भाग लगाएंगे तो दो ही आंसर आ सकते हैं, या तो पीछे पॉइंट टू फाइव या तो पॉइंट सेवन फाइव। क्या है ऑप्शन में, पॉइंट टू फाइव नहीं, पॉइंट फाइव, पॉइंट एट नहीं, point seven. Correct answer option B. Solve नहीं करना, डायरेक्टली आंसर है। जो बता रहा हूँ वही कर लेना भाई, नहीं, नहीं तो ये चक्रवृद्धि ब्याज मार डालेगी। इतना निकालने के बाद भी इन लोगों ने पॉइंट में कैलकुलेशन दे दी है, मेरे तो समझ में नहीं आता क्या करवाते हैं। ये कहता है यदि पाँच प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष बाद चार सौ इकतालीस हो जाते हैं। अभी करा हमने चार सौ से चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस की वैल्यू चार सौ इकतालीस, आंसर आएगा चार सौ, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर कौन सा है, इक्कीस। अब इसे अच्छे से देखना कैसे करना है, मैं आपको समझा दूं। ये इतना दिमाग खा जाएगा क्वेश्चन अगर आपने ऑप्शन से नहीं किया। क्लियर कैसे करना है। ये कह रहा है चार वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज की पाँच प्रतिशत की दर पर, पाँच प्रतिशत की दर पर लोन लिया है, कुल ब्याज बनता है चार सौ इकतीस पॉइंट जीरो एक, तो मूलधन क्या है। मैंने कहा ऑप्शन से उठाया, ऑप्शन प्यारा सा दिखाई दे रहा है दो हज़ार पहले, हमेशा पहले ऐसे ऑप्शन उठाइए दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार। अब मैंने दो हज़ार ले लिया मूलधन। मुझे एक बात बताइए बच्चों, अगर दो हज़ार की बात करूं, अगर पहले वर्ष के लिए मैं पाँच प्रतिशत की ब्याज उठाता तो कितना पैसा मिलता पहले वर्ष के लिए? आपने मुझसे कहा देखिए परसेंट से जीरो कट जाते, सौ रुपये बनते। दूसरे वर्ष में क्या होता, सौ रुपये तो बनते और ब्याज के ऊपर ब्याज लगता। कहने का मतलब सौ पर पाँच परसेंट लग जाता, दूसरे साल वाला पहले साल वाले से उठा लेता पाँच परसेंट पर, तो सौ का पाँच परसेंट पाँच रुपये और मिल जाते हैं। आगे तीसरे वर्ष क्या होता, सौ तो मिलता ही मिलता साधारण ब्याज का, जबकि तीसरे साल वाला दूसरे से और पहले से उठाता। क्लियर, पहले से उठाएगा सौ पर तो पाँच रुपये मिलेंगे, इस सौ पर पाँच रुपये, क्लियर, और पाँच पे पाँच परसेंट उठाएगा तो मिलेगा कितना, पाँच रुपये का पाँच परसेंट होता कितना, आपने कहा पॉइंट टू फाइव।
कोई दिक्कत नहीं। ऐसे चौथा वर्ष वाला उठाता तो कितना मिलता? आपने कहा सौ तो मिलता ही मिलता। चौथे वर्ष वाला तीसरे दूसरे पहले से उठाता, सौ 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 पर पाँच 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 पंद्रह तो मिल ही जाता, इससे पाँच इससे पाँच इससे पाँच, कोई दिक्कत नहीं। इससे पाँच पर मिलता पाँच परसेंट, पॉइंट टू फाइव, यहाँ से भी पॉइंट टू फाइव परसेंट क्यों लिख दिया, पॉइंट टू फाइव मिलता, परसेंट की वजह से तो आया है, point two five, point two five और यहाँ से भी पॉइंट टू फाइव, और यहाँ से मिलता पाँच परसेंट तो बहुत नेगलेक्ट हो जाता, छोड़ दो। फाइनली पैसा कितना बैठा है, पैसा ब्याज का कितना बैठा है? आपने कहा चार सौ पंद्रह और पंद्रह तीस, point two five, point two five, point two five, करीबन पॉइंट सेवन फाइव। मुझे एक बात बताइए, अभी तक आपने जोड़ा, अभी तक आपने जोड़ा point two five, point two five, point two five, point two five, ये तो एक ही बन गया। फाइनली चार सौ इकतीस तो बैठ रहा है और कुछ जोड़कर था। क्या ये चार सौ इकतीस ही है? हाँ। किस पर? मूलधन दो हज़ार पर, क्योंकि यहाँ पर मूलधन ये एग्जैक्ट नहीं है, ये भी पॉइंट में था, इन्होंने अप्रॉक्स लिख दिया है, ठीक। सॉल्यूशन में आपको बताऊं आंसर आ रहा है इसका उन्नीस सौ निन्यानवे कुछ मूलधन का। पेपर में उन्नीस सौ निन्यानवे को दो हज़ार पढ़ लिया है, इसलिए आपको मानना पड़ेगा। आंसर इसका ऑप्शन ए है, क्योंकि इससे ही सेटिस्फाइड हो रहा है। अगला प्रश्न, और भी मैंने मेथड लगाए पर मज़ा नहीं आ रहा भाई, बहुत बड़ा हो रहा है, क्या फ़ायदा, ऑप्शन से उठाना। बाईसवां क्वेश्चन, यदि एक निश्चित राशि तीन वर्षों में दस प्रतिशत की चक्रवृद्धि ब्याज की दर से इतनी हो जाती है, दस प्रतिशत, दस प्रतिशत होता है एक बटे दस, मूलधन लिखना है, यहाँ लिखना है आपको मिश्रधन। तीन साल में क्या हो जाएगा, दस की पावर तीन से ग्यारह की पावर तीन हो जाएगा। पहले साल में दस से ग्यारह होता है, अगले में दस से ग्यारह, अगले में दस से ग्यारह, गुणा करेंगे दस की पावर तीन, ग्यारह की पावर तीन। फाइनली कहता क्या है कि दर से इतना हो जाता है, इसकी वैल्यू सिक्स सिक्स फाइव फाइव है, जबकि इसकी वैल्यू आती है तेरह सौ इकतीस। इससे काट लीजिए, कितने बार कटेगा, पाँच बार, पाँच पुटिंग वैल्यू रख दीजिए इसमें, पाँच हज़ार आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर पहला सही है। अगला प्रश्न देखिए, अभी मैंने आपको एक क्वेश्चन बताया था, बताया था कि ब्याज तिमाही देय है और छः महीने के लिए टोटल पूछ रहा था, वही क्वेश्चन आप करके देख लेना, आंसर इसमें भी वैसे ही आएगा, पॉइंट टू फाइव इस टाइप से फंसेगा, कर लेना। नेक्स्ट, एक जैसे प्रश्न हम नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इसको कर लेते हैं, इसको उड़ा देंगे हम लोग। देखिए क्या स्क्रीन पर आ रहा है, क्या ये स्क्रीन पर आ रहा है? थोड़ा सा नीचे कीजिए, थोड़ा सा नीचे।
क्वेश्चन क्या कहता है, चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की गई राशि बारह हजार रुपये की धनराशि पाँच वर्षों में, पाँच वर्षों में दुगनी हो जाती है। ध्यान रखना, दुगनी मतलब दो की पावर एक हो जाती है। तो वह धनराशि पंद्रह वर्षों में कितनी हो जाएगी? पंद्रह वर्षों में दो की पावर, ध्यान रखना चक्रवृद्धि ब्याज पावर के रूप में बढ़ती है। अगर पाँच वर्ष में दो की पावर एक हो रही है तो पंद्रह वर्ष में कितनी होगी? पाँच से पंद्रह कटेगा तीन बार, तो ये घात बन जाएगा, दो की पावर तीन हो जाएगा। क्लियर? क्योंकि आपको पता है, यहाँ पर मैं आपको क्लियर करा दूं, यहाँ पर क्लियर करा दूं कि यहाँ पाँच से पंद्रह एक और तीन का अनुपात है, तो एक इसकी घात दिखाता है, तीन इसकी घात दिखाता है। कन्फर्म। पाँच से पाँच से ये कितने बार कटा? पंद्रह, तीन बार। अगर पाँच की वैल्यू यहाँ एक है, मैं आपको समझा देता हूँ अच्छे से हो क्या रहा है। पाँच वर्ष में हो रही है दो की पावर एक, पंद्रह में कितनी हो जाएगी? पाँच से पंद्रह कितने बार कटता है? तीन बार, तो दो की पावर तीन। अगर यहाँ पच्चीस होता तो पाँच के पच्चीस कितने बार कटता? पाँच, तो पाँच, दो की पावर पाँच हो जाता। तो मैंने कहा ये दुगने से कितनी हो जाएगी? आठ गुनी, आठ गुनी हो जाएगी। कौन सी धनराशि? बारह हज़ार रुपये, और बारह अट्ठे छियानवे हज़ार रुपये हो जाएगी। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न करने की कोशिश कर रहे हैं, क्या कहता है देख लेंगे, इसको देखते हैं। यदि 20% वार्षिक दर से, वार्षिक दर 12 महीने की दर, 12 महीने पर लगने वाली दर 20% है और 2000 रुपये निवेश किए हैं मूलधन, और ब्याज को अर्धवार्षिक आधार पर आपने चक्रवृद्धि किया है, अर्धवार्षिक मतलब 6 महीने पर, जब 12 महीने पर आपको 20% लग रही है तो 6 महीने पर आधी लगेगी 10%, जबकि वह कह रहा है 18 महीने बाद राशि कितनी हो जाएगी। 18 महीने, कुल समय कितना है? 18 महीने। साइकिल कैसे बनती है? कुल समय बट्टे जो दे है, दे है 6 महीने पर, 3 साइकिल बनेंगी किसकी? 10%, 10% और 10%। क्या पूछा है? 18 महीने के बाद राशि कितनी हो जाएगी? तो आप मुझे बताइए, अच्छे से बताइएगा प्लीज़। ये 2000 रुपये हैं, दस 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 तीन साल में कितने हो जाते हैं? तीन साल मतलब तीन साइकिल में कितने हो जाते हैं आपको पता है। इसका चक्रवृद्धि ब्याज डायरेक्टली आता है, आपको याद है 33.1, जबकि राशि कितनी हो जाएगी? मूलधन जोड़ लीजिए एक सौ, सॉरी कितना लिखा मैंने, 33.1%, जबकि राशि कितनी हो जाएगी? 133.1%, 100 जोड़ लीजिए तो एक सौ तैंतीस पॉइंट एक परसेंट, परसेंट दो जीरो पॉइंट जीरो, दुगना कर लीजिए इसका छब्बीस बासठ, जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला रेशियो से भी हो जाएगा, पर इतना टाइम नहीं है हमारे पास कि रेशियो से सबसे कराया जाए।
अगला प्रश्न, नौ प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज है, दो साल के बाद इतने रुपए की राशि कितनी होगी? अच्छा, दो साल के बाद पाँच हज़ार रुपये की राशि कितनी हो जाएगी? सीधे निकाल लें। पाँच हज़ार मूलधन, पहले वर्ष बाद कितनी हो जाएगी? कितना दर है? नौ प्रतिशत। डायरेक्टली नौ प्रतिशत निकाल लीजिए, नौ पंजे पैंतालीस, साढ़े चार सौ रुपये मिलेंगे पहले साल। दूसरे साल कितने मिलेंगे? साढ़े चार सौ तो मिलेंगे ही मिलेंगे, और साढ़े चार सौ यानी कि दूसरे साल वाला पहले साल से ब्याज ले लेगा कितना? नौ प्रतिशत। तो साढ़े चार सौ पर नौ प्रतिशत का ब्याज का पैसा मिलकर हमें एक्स्ट्रा पैसा मिल जाएगा। दो जीरो लगा लिए, पच्चीस से चार बार, पच्चीस इसको काट लीजिए, पच्चीस से कितने बार कटेगा? आपने कहा पच्चीस से कम पच्चीस, बीस, दो सौ, दो सौ यानी कि कटेगा आठ बार, अठारह, अठारह नब्बे एक सौ बासठ, कितना? एक सौ बासठ। चार से काट लीजिए, चार चौक, चार चौक सोलह, चालीस पॉइंट पाँच। फाइनली साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ, ये तो साधारण ब्याज हो गई, कितना? नौ सौ रुपये। नौ सौ में आपको मिल जाएंगे कितने? चालीस पॉइंट पाँच एक्स्ट्रा। फाइनली कितना होगा? नौ सौ चालीस पॉइंट पाँच। क्लियर? ये पैसा मिलेगा। और फाइनली ये तो ब्याज का पैसा है ना, किसमें जुड़ जाएगा? मूलधन में। तो पाँच हज़ार में जोड़ लीजिए नौ सौ चालीस, पाँच हज़ार नौ सौ चालीस। ऑप्शन ए करेक्ट है, पॉइंट मत देखिए। अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न देखिए, कहता क्या है, करता क्या है। मिस्टर मर्थी एक योजना में सोलह हज़ार रुपये निवेश करते हैं। कितने? सोलह हज़ार रुपये निवेश करते हैं। वह वयस्क होने पर कितना धन प्राप्त करेंगे यदि वह इसे नौ महीने के लिए प्रति वर्ष, देखिए प्रति वर्ष मतलब बारह महीने पर लगने वाली जो चक्रवृद्धि ब्याज है बीस प्रतिशत है, जबकि उनको चाहिए नौ महीने का, उनको चाहिए नौ महीने पर प्रति वर्ष बीस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से निवेश किया तो कितने धनराशि हो जाएगी। निवेश तो वार्षिक तौर पर की गई है, जबकि उन्हें नौ महीने की चाहिए, नौ महीने तो दर कितनी होगी आपको पता है, बारह महीने से नौ महीने उतरेंगे तो नौ बट्टे बारह यानी कि आपकी दर हो जाएगी तीन बट्टे चार, तीन बटे चार, चार से कितने बार? पाँच बार, पंद्रह प्रतिशत लगेगी नौ महीने की। क्लियर? ऐसे नहीं करना तो रेशियो बना लो, चार और तीन, चार की वैल्यू बीस तो तीन की वैल्यू पंद्रह, पंद्रह प्रतिशत के हिसाब से नौ महीने में वह ब्याज को अर्जित करेंगे, ब्याज को अर्जित करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। जबकि समय कितना दिया गया है? मिस्टर मर्फी एक योजना में इतने रुपए निवेश करते हैं, वह वयस्क होने पर कितना धन प्राप्त करेंगे यदि वह इसे नौ महीने के लिए प्रतिवर्ष बीस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से निवेश करते हैं। शायद इस क्वेश्चन में मुझे ध्यान आ रहा है कि यहाँ पर तिमाही संयोजित था, तिमाही, उससे ही आंसर आएगा। चेक कर लेते हैं एक बार, अगर आता है इससे तो काम चल जाएगा। नौ महीने में कितनी बनेगी? सोलह हज़ार का पंद्रह प्रतिशत निकाल लीजिए, जीरो जीरो कितना आएगा? दो सौ चालीस, यानी कि चौबीस सौ रुपये और जुड़ जाएंगे, अट्ठारह हज़ार चार सौ, अठारह हज़ार चार सौ। अरे नहीं है, ऐसा नहीं है ये, इसमें एक लाइन इन्होंने खाली है, यहाँ पर ब्याज तिमाही संयोजित है, ब्याज तिमाही संयोजित है, ब्याज तिमाही संयोजित है। इसको मैं रफ करता हूँ, मैं आपको समझाता हूँ कहानी क्या है। यहाँ ब्याज तिमाही संयोजित है तब सवाल होगा, कैसे होगा मैं समझा रहा हूँ आपको एक एक पॉइंट, और आंसर भी निकलेगा सटीक। इन्होंने नहीं दिया है पर मैं आपको समझा रहा हूँ। मिस्टर मर्ती एक योजना में सोलह हज़ार रुपये लगाते हैं, वह वयस्क होने पर कितना धन प्राप्त करेंगे यदि वह इसे नौ महीने के लिए, कुल समय नौ महीने के लिए, प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष मतलब बारह महीने का जो ब्याज बनता है बीस प्रतिशत, अगर ब्याज तिमाही संयोजित हो, ये लिखा नहीं है, अगर तिमाही हो तीन महीने पर संयोजित हो तो कितना हो जाएगा एक बट्टे चार, तो पाँच प्रतिशत होता। साइकिल कितनी बनती, आपका नौ महीने दिया है, साइकिल क्या होता है कुल समय बट्टे जो संयोजित कर रहा है सवाल नया वाला उसका भाग देते हैं। तीन साइकिल बनती, और ऐसी तीन साइकिल बन के, ऐसी तीन साइकिल बनकर कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। धनराशि कितनी हो जाती है मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। पाँच प्रतिशत क्या होता है, एक बट्टे बीस, यहाँ मूलधन लिखना था, यहाँ मिश्रधन, बीस से इक्कीस, बीस से इक्कीस, बीस से इक्कीस, तीन साइकिल में बीस पे घात दो, इक्कीस पे घात दो, बीस पे घात दो होता है आठ हज़ार और इक्कीस पे दो होता है nine two six one. Clear. और आठ हज़ार की वैल्यू कितनी है, सोलह हज़ार मूलधन, दो बार कटा, ये दो बार रख देते और आंसर आ जाता है यहाँ पर दो दो एक पाँच अठारह, अठारह पाँच सौ बाईस, अठारह, हाँ जी देखो ऑप्शन है करेक्ट, यानी कि इन लोगों ने तिमाही को खा लिया है, पर हम तो स्मार्ट हैं, हम तो कभी निकाल देते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देखिए क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर देखिए, इसको करते हैं हम लोग बड़ा, यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा। देखिए, यदि छमाही चक्रवृद्धि ब्याज पर 20% वार्षिक दर से दस हज़ार रुपये निवेश किए जाते हैं तब 18 महीने बाद राशि होगी। पहली बात तो यहाँ कुल समय 18 महीने है, जबकि चक्रवृद्धि ब्याज छमाही देय है, तो छः महीने का भाग लगाएंगे 18 महीने में, तो आपको पता है साइकिल बनेंगी तीन। अब साइकिल तो बन गई तीन, साइकिल तो बन गई तीन, पर वार्षिक दर है बीस प्रतिशत, बारह महीने की बीस प्रतिशत, छः महीने की होगी दस प्रतिशत। डायरेक्टली आप दस प्रतिशत लिख लेना छमाही की, और साइकिल बनी है तीन, और इसका चक्रवृद्धि ब्याज डायरेक्टली याद है आपको होता है तैंतीस पॉइंट एक प्रतिशत। क्या पूछा है, तब अठारह महीने बाद राशि होगी, मिश्रधन पूछा है तो हो जाएगा एक सौ तैंतीस पॉइंट एक परसेंट। किसका, दस हजार का गुणा पॉइंट परसेंट तीन जीरो कट जाएंगे और सीधे दस का गुणा होकर आंसर आएगा इतना तेरह हज़ार तीन सौ दस, जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न देखिए, यदि आपने चालीस प्रतिशत सालाना ब्याज जो तिमाही चक्रवृद्धि होगी अब होगी पर सौ रुपये का निवेश किया है तो एक साल बाद आपको कितनी राशि मिलेगी। पहली बात, यहाँ पर आपने सालाना ब्याज चालीस प्रतिशत है, बारह महीने की चालीस प्रतिशत। अब आप संयोजित कर रहे हैं तीन महीने, बारह से तीन महीने एक बटे चार होता है, यानी कि आपकी ब्याज भी एक बटे चार हो जाएगी। चालीस प्रतिशत एक बटे चार होकर दस प्रतिशत बनेगी, जो कि तिमाही होगी। ठीक, यहाँ कितना बोला है, एक साल बाद, एक साल बाद तिमाही, आपको पता है साइकिल कैसे बनती है। साइकिल निकालने के लिए आपको पता है एक साल में बारह महीने होते हैं कुल समय, बट्टे तिमाही संयोजित है, साइकिल बनेगी चार, दस दस प्रतिशत की। चक्रवृद्धि ब्याज कितना आएगा, आपने कहा याद है आपको छियालीस पॉइंट इकतालीस। क्या पूछा है, एक साल बाद आपको कितनी राशि प्राप्त होगी, मिश्रधन, मूलधन जोड़ दीजिए सौ प्रतिशत, एक सौ छियालीस पॉइंट इकतालीस। किसका मूलधन कितना है, सौ रुपये का। कैसे करना है देखो, परसेंट से जीरो खत्म हो गया, यही आंसर है एक सौ छियालीस पॉइंट इकतालीस, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या कहता है, दूसरे वर्ष के अंत में, दूसरे वर्ष के अंत में प्राप्त राशि क्या होगी, तीस हजार रुपये की। दूसरे वर्ष के अंत में प्राप्त राशि क्या होगी, मिश्रण निकालना है, मिश्र धन निकालना है। कैसे करना है मैं आपको लॉजिक बता रहा हूँ, डायरेक्टली लॉजिक होगा। तीस हजार रुपये है, ये मूलधन है, ओके, की राशि को साढ़े सात प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर निवेश किया जाता है, दूसरे वर्ष के अंत में राशि कितनी होगी? साढ़े सात प्रतिशत ना, कोई दिक्कत नहीं, साढ़े सात प्रतिशत होता है पंद्रह का आधा, कोई दिक्कत नहीं है, पंद्रह का आधा। अगर मैं प्रतिशत को तोड़ूं या मैं आपको कहूं पंद्रह प्रतिशत क्या होता है, आपने कहा पाँच से कटेगा तीन बार, सौ कटेगा बीस बार, और नीचे दो पहले से मौजूद है, तीन बट्टे चालीस फ्रैक्शन आ गया इसका। अब चालीस में तीन का ब्याज मिलकर तैंतालीस बट्टे चालीस हो जाएगी धनराशि एक साल में, दो साल में तैंतालीस बट्टे चालीस फिर हो जाएगी। फाइनली ये है। आप मुझे एक बात बताइए, अच्छे से बताइए कि जीरो से आप जीरो काट देंगे, कोई दिक्कत नहीं है आपको। यहाँ कंडीशन क्या बचेगी, तीन जीरो जीरो और तैंतालीस इंटू तैंतालीस बट्टे में नीचे बचेगा चार गुणा चार। मुझे एक बात बताइए, इस सौ को भी काट देंगे आप किससे, चार से, ये सौ को काट देंगे चार से पच्चीस बार, अब तो नहीं कटेगा। फाइनली कैसा सीन दिखाई देगा, पाँच तिया, अच्छे से देखिएगा जो मैं कह रहा हूँ, पाँच तिया पंद्रह की पाँच, पाँच तिया पंद्रह की पाँच, पाँच तिया पंद्रह की पाँच, ऊपर आएगा पाँच और नीचे आएगा चार, भाग देने पर इकाई के अंक में भाग देंगे तो दो ही आंसर बनते हैं, या तो पॉइंट सेवन फाइव जब रिमाइंडर एक बचता है तो, और रिमाइंडर एक भी बच सकता है, तीन भी बच सकता है। क्लियर? यहाँ पंद्रह भी हो सकता है या पाँच भी हो सकता है। तो पॉइंट सेवन फाइव या पॉइंट टू फाइव आना चाहिए, तो पॉइंट सेवन फाइव दो में आ गया। अब दो में तो आ गया, पर आंसर एक टिक करना है। आपको पता है जो भी धनराशि आएगी वह तीन का, तीन का गुणनफल होगी, कहने का मतलब तीन का मल्टीपल होगी। तो तीन से कौन सा कटता है, अगर तीन से इसको काटूं, तीन से इसको काटूं तो तीन से एक कट जाएगा, छः छः कट जाएगा, चार आठ बारह कट जाएगा, सात और पाँच बारह बिल्कुल कटेगा, ये ये कट रहा है पूरा तीन से। अगर तीन से इसको काटूं, तीन से ये कटेगा, छः कटेगा, चार पाँच नौ कटेगा, सात पाँच बारह कटेगा, आठ नहीं कटेगा, कहने का मतलब तीन से ये कटता है, तो ऑप्शन D करेक्ट है। ऐसा कर लेंगे, कैलकुलेशन नहीं भैया, मर जाएंगे कैलकुलेशन में। नेक्स्ट, जुगाड़ तो बैठानी पड़ेगी। अगला क्या कहता है आपसे, पैंतालीस सौ रुपये की धनराशि पर बारह प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष और आठ महीने की अवधि के पश्चात प्राप्त मिश्रधन कितना होगा। दो वर्ष और आठ महीने की अवधि के पश्चात प्राप्त मिश्रधन कितना होगा। कोई दिक्कत नहीं है आपको।
कैसे करना है मैं समझा रहा हूँ। पहली बात तो दो साल आठ महीने की अवधि का पूछा है मिश्रित तो बारह प्रतिशत तो लगता है एक साल का, यानी कि पहले दो वर्ष तो बारह बारह लगेगा, जबकि तीसरे वर्ष सिर्फ आठ महीने का चाहिए। आठ महीने बारह महीने का कितना होते हैं? आपने कहा दो बटे तीन होते हैं, तो यहाँ दर बारह प्रतिशत की दो बटे तीन हो जाएगी, कहने का मतलब आठ प्रतिशत हो जाएगी। तो पहली बरस पूरा, दूसरी बरस पूरा, जबकि तीसरी बरस आठ महीने का मतलब दो बट्टे तीन, बारह महीने का, यानी कि आठ परसेंट। क्लियर? कोई दिक्कत नहीं है। ये कह रहा है मिश्रित कितना प्राप्त होगा, पैंतालीस सौ रुपये पर। कैसे करना है? वही एक लाइन में करेंगे। बारह बारह आठ, आपने कहा चौबीस आठ बत्तीस, एक बार जोड़ते हैं दशमलव लगा के चार खाने परसेंट, गुणा करते हैं, फिर आपको पता ही है गुणा करते हैं। बारह का गुणा बारह में होगा, आप कहा कहेंगे एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस गुणा आठ में होगा आठ चौक बत्तीस की दो कैरी तीन, आठ चौक बत्तीस तीन पैंतीस, पाँच और तीन आठ एकम आठ और तीन ग्यारह, पीछे से भर देंगे। अगली बार पहले का दूसरे से गुणा होगा एक सौ चौवालीस, दूसरे का तीसरे से होगा बारह अट्ठे छियानवे और बारह अट्ठे छियानवे, तीसरे का पहले से होगा। फाइनली कितना मिलेगा? छः से बारह चार सोलह छियासी बची एक, यहाँ आएगा चार एक पाँच नौ नौ अठारह अठारह और पाँच तेईस की तीन, कैरी कितनी दो तीन, तीन सौ छत्तीस। कैसे भरेंगे? दो खाने छोड़कर। फाइनली चक्रवृद्धि ब्याज मिलेगा कितना? दो पाँच सात चार पैंतीस पॉइंट चार सात परसेंट। अच्छे से सुनिएगा, ये जो चक्रवृद्धि ब्याज मिला है, मिश्रण कितना हो जाएगा? सौ जोड़ दीजिए, एक सौ पैंतीस पॉइंट एक सौ पैंतीस पॉइंट चार सात पाँच दो परसेंट। किसका? पैंतालीस सौ का। लो भाई, ये इतनी बड़ी कैलकुलेशन, कैलकुलेशन कैसे करना है मैं समझा रहा हूँ। कुछ भी मत करना, छोटा सा कर लेना, परसेंट को तोड़ना, दो जीरो लगा दो नीचे, पच्चीस से चार बार, पच्चीस से क्यों, पच्चीस से क्यों काट रहे हो, लगा दिया, बीस से काट लो इसको, या आप पाँच से काट लो, बीस बार, पाँच से काट लो नौ बार, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल बढ़िया। नौ का गुणा कर दीजिए, दो से भाग लगा देना, आंसर आ जाएगा। नौ दूनी अठारह की आठ, हासिल बची एक, नौ पंचे पैंतालीस, एक छियालीस की छः, कैरी कितनी चार, नौ सत्ते तिरसठ और चार, यहाँ आ जाएगा सड़सठ की सात, कैरी कितनी छः, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस और छः बयालीस की दो, कैरी चार, नौ पंजे पैंतालीस और चार उनचास की नौ, कैरी कितनी चार, नौ तीन सत्ताईस और चार इकतीस की एक, कैरी कितनी तीन, नौ एक कम नौ तीन बारह। भाई साहब इसमें पॉइंट बाद में लगा देंगे, चार अंक के बाद बाद में लगा देंगे, बीस का भाग दीजिए, मतलब कहने का मतलब दो से भाग दीजिए, कितना आएगा, तो आएगा यहाँ छः ज़ीरो, कोई दिक्कत नहीं, नौ सिक्स ज़ीरो नाइन, हाँ आ तो रहा है six zero nine, six zero nine, यहाँ कितना बचेगा वन, यानी कि सिक्स, ओके साठ छियानवे देख लो यार, साठ छियानवे, बस यही है, ऑप्शन सी करेक्ट है। बड़ा धांसू कैलकुलेशन है सवालों में, वो तो मैं करके दिखा रहा हूँ आपको एक एक क्वेश्चन, कैलकुलेशन कैलकुलेटर से नहीं ले रहा, आपके समक्ष ही कर रहा हूँ सब कुछ। देखो पाँच प्रतिशत, ये आपके लिए होमवर्क है, आप कर लेना, सरल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट, ये हमसे क्या कहता है, गणेश ने चौदह हज़ार रुपये की एक ऋण लिया है जिसे तीन वर्षों के बाद दस प्रतिशत वार्षिक की दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर चुकाया जाना है, उसे तीन वर्ष के बाद कुल कितनी धनराशि मिलेगी। अरे दस प्रतिशत का चक्रवृद्धि ब्याज तीन साल का कितना होता है, तैंतीस पॉइंट एक परसेंट, जबकि मिश्रण कितना हो जाता है एक सौ तैंतीस पॉइंट एक परसेंट। यही निकालना है किसका, चौदह हज़ार रुपये का। पॉइंट परसेंट, परसेंट के दो जीरो पॉइंट का एक जीरो, फाइनली तीन जीरो कट गए। चौदह गुणा कर लो, चौदह एकम चौदह के चार आसी बचे एक, चौदह तिया बयालीस और एक तैंतालीस की तीन, कैरी कितनी चार, चौदह तिया बयालीस और चार छियालीस की छः, कैरी चार, चौदह एकम चौदह चार अठारह। बहुत कैलकुलेशन है, अठारह छः सौ चौंतीस, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न करते हैं, क्या कहता है चौंतीस, दो वर्षों के बाद तीन हज़ार रुपये की राशि कितनी होगी यदि ब्याज में लगभग बारह प्रतिशत प्रतिवर्ष की रूप से चक्रवृद्धि ब्याज संयोजित हो। सरल है ये तो, तीन हज़ार रुपये की राशि है, कोई दिक्कत नहीं, बारह प्रतिशत की दर है, है ना, दो साल है। अरे इसमें अपना फॉर्मूला लगा दीजिए, बारह बारह एक सौ चौवालीस पॉइंट, फाइनली पच्चीस पॉइंट चौवालीस प्रतिशत ब्याज मिलेगी। क्या निकालना, चक्रवृद्धि ब्याज संयोजित किया जाता है। अच्छा, तीन हज़ार रुपये की राशि कितनी हो जाएगी, मिश्रण निकालना है, सौ जोड़ लीजिए, एक सौ पच्चीस पॉइंट चौवालीस परसेंट, किसका, तीन हज़ार का। कैलकुलेशन छोटी है इसकी, परसेंट से दो जीरो कट जाएंगे, इस पॉइंट से आप नीचे लगा लेंगे दो जीरो, जिससे एक जीरो और कट जाएगा, तीन का गुणा कर लीजिए, आंसर आ जाएगा। तीन चौक बारह के दो हासिल बची एक, तीन चौक बारह एक तेरह के तीन हासिल बची एक, तीन पाँच पंद्रह एक सोलह एक छः हासिल बची एक, तीन दूनी छः एक सात और तीन एकम तीन। Finally three seven six three point लगा देंगे, आंसर है आपका ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो ऐसा हम क्वेश्चन कर चुके हैं, स्टार्टिंग में छः महीने की समय अवधि पर तिमाही दे है, कर चुके हैं, आप करना। नेक्स्ट, अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर छत्तीस कहता क्या है, मनोज ने सालाना पाँच प्रतिशत वार्षिक रूप से संयोजित करने पर तीन साल के लिए एक निश्चित जमा योजना पर पंद्रह हजार रुपये निवेश किए हैं। तो कहता है परिपक्वता पर कितनी राशि मिलेगी, मतलब मिश्रित पाँच प्रतिशत से तीन साल का, तो पाँच प्रतिशत की दर है, तीन साइकिल बनेंगी तीन साल में। और शॉर्ट कैसे निकालना है, मैं तो आपसे यही कहूँगा, पाँच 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 पंद्रह पॉइंट चार खाने जल्दी से कीजिए, पाँच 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 एक सौ पच्चीस पीछे से भर दिया, दो खाने ब्लॉक कर दिए, पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस पच्चीस पचहत्तर, फाइनली चक्रवृद्धि ब्याज बनेगी पंद्रह सेवन सिक्स टू फाइव, इतना चक्रवृद्धि ब्याज बनेगी। अच्छे से दिखाइए सवाल, इतनी चक्रवृद्धि ब्याज बनेगी, हमें क्या निकालना है, कितनी राशि हो जाएगी, तो हो जाएगी सौ जोड़ लीजिए मूलधन का, एक सौ पच्चीस, एक सौ पंद्रह पॉइंट छिहत्तर पच्चीस, किसका, इसका। लीजिए, इतने बड़े बड़े सवाल। अब मुझे ऑप्शन दिखाइए, दूर दूर है या पास पास है, ऑप्शन दिखाइए भैया। ऑप्शन तो थोड़े दूर दूर तो हैं, काम चल जाएगा, पॉइंट में काम चला सकते हैं, कोई दिक्कत ऐसी है नहीं, पॉइंट में काम चला सकते हैं। पहली बात तो इसको उड़ा दो, इतना कोई दिक्कत नहीं है, चला लेंगे। दो सौ दो सौ का फ़र्क है आंसर में, सौ सौ डेढ़ सौ का, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखिए परसेंट से आपने ये जीरो हटा दिए, पॉइंट काटा, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं, तो सौ लगा दिया, ये कट गया तीन बार, ये कट गया दो बार, दो से इसको काट लिया, कितने बार, पाँच बार, सात बार, आठ बार, आठ बार, तीन का गुणा कर लिया, तीन अट्ठे चौबीस की चार कैरी दो, तीन अट्ठे चौबीस और दो छब्बीस की छः कैरी दो, तीन सत्ते इक्कीस और दो तेईस की तीन कैरी दो, तीन पंजे पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह तीन सौ चौंसठ, ये रहा देखो, है कि नहीं करेक्ट, ऑप्शन डी सही है। जो मैं करा रहा हूँ फिक्स आंसर निकल रहे होंगे। अगला सैंतीस, इसको आप करना, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट दस प्रतिशत है, कर लेना। नेक्स्ट थोड़ा छोटा कीजिए इसको। पहली बात तो दस प्रतिशत आप कर लेना। नेक्स्ट दो साल का कितना हो जाएगा, इक्कीस प्रतिशत निकाल लेना चक्रवृद्धि ब्याज।
ये क्या कह रहा है, डेढ़ वर्ष का कितना हो जाएगा, आठ प्रतिशत है ना, जबकि ब्याज अर्धवार्षिक दी है। थोड़ा सा समझा देता हूँ, थोड़ा क्या मैं करवा ही देता हूँ, थोड़ा क्या समझाना है आपको। चक्रवृद्धि ब्याज आठ प्रतिशत है वार्षिक, बारह महीने पर लगने वाली जो ब्याज की दर है आठ प्रतिशत है। तो आप मुझे बताइए अगर ये अर्धवार्षिक लगेगी, छः महीने पर लगेगी तो कितनी हो जाएगी? आपने कहा चार प्रतिशत। अब बात आई साइकिल की, साइकिल कितनी है, टोटल समय कितना है, डेढ़ वर्ष। डेढ़ वर्ष का मतलब क्या होता है, अठारह महीने, जबकि आपकी देय राशि है छः महीने, तीन साइकिल बनेंगी चार चार की। क्या पूछा है, कितनी हो जाएगी, हो जाएगी कैसे निकालना चाहेंगे, कैसे निकालना चाहेंगे आप? मेरे हिसाब से तो आप डायरेक्टली निकालिए शॉर्ट ट्रिक से, चार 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 बारह दशमलव चार खाने, चार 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 गुणा किया चौंसठ, पीछे से भरा, चार चौक सोलह, चार चौक सोलह, सोलह सोलह, यानी फाइनली चार चौक सोलह, चार चौक सोलह, चार चौक सोलह, सोलह सोलह सोलह, अड़तालीस, दो खाने छोड़कर ये बन गई चक्रवृद्धि ब्याज। वह कह रहा है कितनी हो जाएगी, इतनी हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। किसकी धनराशि, सैंतीस हजार पाँच सौ की। ऑप्शन दिखाना, पास है दूर है, ऑप्शन दिखाइए, ऑप्शन दिखाइए प्लीज़, ऑप्शन दिखाइए, क्यों नहीं दिखा रहे ऑप्शन? ये हैं आपके ऑप्शन, बयालीस हज़ार एक सौ बयासी, बयालीस हज़ार एक सौ बीस, बयालीस हज़ार आठ सौ बारह। काम चल तो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, काम चला लेंगे, ऐसी कोई बात थोड़ी ना है, ऐसी कोई बात थोड़ी ना है, चला सकते हैं। पर देख लेते हैं कैलकुलेशन, छोटे कर लेंगे। परसेंट काटा, दो जीरो लगा दिए नीचे, पच्चीस से काट लो इसको चार बार, पच्चीस से इसको काट लो, पच्चीस एकम पच्चीस, यहाँ बचेगा बारह, यानी कि एक सौ पच्चीस। ये चार से इसको काट लो, चार चार दूनी आठ बचेगा तीन, चार अट्ठे बत्तीस, चार एकम चार, चार दूनी चार एकम चार छिंग, कोई दिक्कत नहीं है। पंद्रह सौ, पंद्रह सौ का गुणा कर दीजिए, पंद्रह का क्या दिक्कत है, आ जाएगा। पंद्रह छिक्के नब्बे की जीरो, कैरी कितनी नौ, पंद्रह एकम पंद्रह और नौ कितना आ जाएगा, पाँच चार चौबीस की चार, कैरी कितनी दो, पंद्रह दूनी तीस और दो बत्तीस की दो, कैरी कितनी तीन, पंद्रह एकम पंद्रह और तीन अठारह की आठ, अस्सी बची एक, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस और एक, एक सौ इक्कीस की एक, कैरी कितनी बारह, पंद्रह दूनी तीस और बारह बयालीस। बहुत कैलकुलेशन है, ठीक है। आंसर कितना आ रहा है, बयालीस हज़ार एक सौ बयासी, करेक्ट आ रहा होगा, अरे बिल्कुल करेक्ट है, एक एक पॉइंट का, ठीक है। पूरी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी इस चैप्टर में।
अगला अर्धवार्षिक है तो आपकी दर 20 की जगह 10 हो जाएगी, 10 हो जाएगी, और एक वर्ष है तो आपको पता है एक वर्ष मतलब साइकिल कितनी बनेगी, दो, दस दस की दो, इक्कीस प्रतिशत ब्याज मिलेगा। इक्कीस प्रतिशत ब्याज से धनराशि एक सौ इक्कीस हो जाएगी, एक सौ इक्कीस का दूना होता है दो सौ बयालीस, दो सौ बयालीस correct answer option B. Next, अगला प्रश्न आप मुझे बताने की कोशिश कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ रहा है, देखिए यहाँ पर दिखाइए अच्छे से, बीस प्रतिशत है, अर्धवार्षिक में आधी हो जाएगी दस प्रतिशत, ठीक, क्लियर। दो वर्ष के बाद मिश्रधन कितना होगा, मैं आपको कंप्लीट करा दूं कि जब आपकी बारह महीने की बीस प्रतिशत है, बारह महीने की आपकी बीस प्रतिशत है, तो ब्याज दे है छमाही पर, छः महीने पर, तो कितनी हो जाएगी दस प्रतिशत। अब बात आई साइकिल की, कितनी साइकिल होंगी दस दस प्रतिशत की, तो आप बताइए मुझे दस वर्ष बाद मिश्रधन, सॉरी दस नहीं दो वर्ष बाद मिश्रधन, दो वर्ष मतलब होता है चौबीस महीने, और आपकी धनराशि दी है छः महीने पर, साइकिल बनेगी चार, दस दस प्रतिशत की, और आपको पता है इसकी ब्याज बनती है छियालीस पॉइंट इकतालीस परसेंट। मिश्रधन कितना हो जाएगा एक सौ छियालीस पॉइंट इकतालीस परसेंट, जबकि मूलधन कितना है दस हज़ार। कहने का मतलब पॉइंट परसेंट कट गया और ये पूरा कट गया, आंसर यही आएगा वन फोर सिक्स फोर वन। दिखाइए मुझे नीचे ऑप्शन चौदह हज़ार छः सौ इकतालीस आना चाहिए, नीचे ऑप्शन बढ़ाइए। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न देखिए, ये मैं ऐसा करा चुका हूँ, छः महीने ब्याज तिमाही है स्टार्टिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देख लेते हैं फिक्स डिपॉजिट को। ये सेम क्वेश्चन है पिछला क्वेश्चन जैसा, पर मैं करा देता हूँ ये क्वेश्चन बीच में। श्री राम नाम के व्यक्ति ने, ध्यान रखिए ये क्वेश्चन पिछला क्वेश्चन है बिल्कुल। श्री राम नाम के व्यक्ति ने एफडी में चौदह हज़ार रुपये निवेश किए हैं, मूलधन चौदह हज़ार रुपये। परिपक्व अवधि के उपरांत उसे कितनी राशि मिलेगी, यानी कि मिश्रधन निकालना है। यदि उसकी बीस प्रतिशत प्रति वर्ष यानी कि बारह महीने की, बारह महीने पर मिलने वाली जो ब्याज की दर है वह है बीस प्रतिशत, चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर छः महीने के लिए धनराशि, यानी कि कुल समय कितना है, छः महीने, जबकि ब्याज दे है तिमाही, कितनी दे है, तिमाही, बारह महीने की बीस, तो तीन महीने की कितनी, एक बट्टे चार बनेगी इसकी, एक चौथाई कितनी होगी, पाँच प्रतिशत। अब साइकिल कितनी बनेगी, समय छः महीने बट्टे तिमाही दे है, दो साइकिल बनेगी। और मिश्रण कितना हो जाएगा, इसकी ब्याज कितनी बनेगी, आपने मुझसे कहा इसकी ब्याज बनेगी, रेशियो लगा सकते हैं, रेशियो लगा लीजिए, लगा ले रेशियो क्या, हाँ लगा ही लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर रेशियो नहीं लगाना तो आप फॉर्मूला लगा लीजिए, पाँच और पाँच दस और पाँच पंजे पच्चीस पॉइंट पच्चीस आएगा, दस पॉइंट पच्चीस तो आएगी ब्याज, और मिश्रण हो जाएगा एक सौ दस पॉइंट पच्चीस, किसका, चौदह हज़ार रुपये का गुणा परसेंट पॉइंट, सॉरी परसेंट काट के दो जीरो हटा दो, पॉइंट काटा दो जीरो लगाए, कोई दिक्कत नहीं है। जिससे हुआ क्या, आप छोटा भी कर सकते हैं कैलकुलेशन में, इससे काट लीजिए पच्चीस से चार बार, पच्चीस से इसको काट लीजिए, कितने बार कटेगा पच्चीस से, आपने कहा पच्चीस चौक सौ बचेंगे दस, पच्चीस चौक सौ बचेंगे दो, पच्चीस एकम पच्चीस। फाइनली चौदह का गुणा कर दीजिए, बट्टे में चार कर दीजिए, ठीक है, ओके। चार सौ इकतालीस गुणा एक सौ चालीस, चौदह एकम चौदह के चार, अस्सी बचे एक चौदह चौक छप्पन सत्तावन के साथ, कैरी कितनी पाँच, चौदह चौदह चौक छप्पन और पाँच इकसठ, बट्टे में चार का डिवाइड दे दीजिए, पंद्रह बार एक बचेगा, छः बार एक बचेगा, तीन बार, अरे पंद्रह, ऑप्शन दिखाइए इसके, ऑप्शन दिखाइए इसके, पंद्रह छः तीन कुछ आ रहा है, पंद्रह छः, अरे कुछ नहीं आ रहा, पंद्रह छः तीन गलत दे दिया क्या, वन सेकेंड, चार से दीजिए इसमें, चार से एक बार बचेगा कितना दो, चार पंजे बचेगा एक, चार चौक, चार चौक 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 चौक, बिल्कुल एग्जैक्ट ही निकालना है भाई साहब। <laughs> चार चौक, कोई दिक्कत नहीं है। कहाँ पर थे हम, ओके चार चौक, आ, अच्छा ये है, दिख नहीं रहा सही से, ये है कैलकुलेशन। चार एकम चार बचेगा दो, चार पंजे ओके बचेगा एक, चार चौक ओके बचेगा एक, चार तिया ओके बचेगा दो, चार पंजे, ये आएगा पंद्रह हज़ार चार सौ पैंतीस, जो कि ऑप्शन डी करेक्ट है। दिख नहीं रहा था सही से, सब कुछ मिल गया, झोल हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, पंद्रह सौ रुपये की राशि का साधारण ब्याज पर मिश्रधन दो वर्षों में अठारह सौ रुपये हो जाता है। देखिए पंद्रह सौ रुपये अठारह सौ रुपये हो जाते हैं दो वर्ष में, तो ब्याज कितना मिलता होगा? आपने कहा तीन सौ रुपये। तो एक वर्ष में ब्याज कितना होगा? आपने कहा डेढ़ सौ रुपये साधारण ब्याज। क्या बोल रहा है? यदि ब्याज की दर में पाँच प्रतिशत की वृद्धि की जाए तो मिश्रधन कितना हो जाएगा? मिश्रधन कितना हो जाएगा? अच्छा, साधारण ब्याज ही निकालना है आपको। मुझे एक बात बताइए अच्छे से, कितने प्रतिशत की वृद्धि कर रहे हैं? पाँच प्रतिशत की। अभी आप मुझे बताइए एक सौ पचास साधारण ब्याज की दर क्या होती है? ऊपर एक साल का ब्याज, नीचे मूलधन, यानी साधारण ब्याज की दर दस प्रतिशत थी, आपने कितने बढ़ा दी? पाँच कर दी पंद्रह प्रतिशत। मिश्रधन पूछ रहे हैं एक सौ पंद्रह प्रतिशत हो जाएगा। कितना हो जाएगा? एक सौ पंद्रह। कितना साल का? अच्छा दो साल का, एक साल का पंद्रह, दो साल का तीस परसेंट और मिश्रधन हो जाएगा एक सौ तीस परसेंट। किसका एक सौ तीस परसेंट? पंद्रह हजार का, पंद्रह हजार का। जीरो से जीरो काट लेंगे, एक सौ तीस परसेंट को आप कह सकते हैं तेरह बट्टे दस, तेरह पंचे पैंसठ के पाँच कैरी छः, तेरह एकम तेरह छः, उन्नीस पचास हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला, बहुत टाइम हो चुका है अब तो वीडियो बनाते बनाते, चक्रवृद्धि ब्याज के क्वेश्चन बहुत लेंदी है, लेंदी। कॉन्सेप्ट में तो बिल्कुल सरल है। देखो ब्याज तिमाही संयोजित है, मैं ऐसा करा चुका हूँ। नेक्स्ट, अभी कराया था। अगला आप कर लेना, डेढ़ वर्ष का ब्याज है। नेक्स्ट, तीन रेट का स्टार्टिंग में करा दिया है मैंने, तीन रेट का स्टार्टिंग में करा दिया, कर लेना। नेक्स्ट फोर्टी नाइन, कोई दिक्कत नहीं है। एक हज़ार रुपये धनराशि दस प्रतिशत है वार्षिक ब्याज की दर से डेढ़ वर्ष की ब्याज की गणना कीजिए जब ब्याज की गणना अर्धवार्षिक है। अर्धवार्षिक में क्या होगा? यहाँ पर दर हो जाएगी आधी, पाँच प्रतिशत, और डेढ़ साल में साइकिल बनेंगे तीन, पाँच पाँच पाँच, ऐसा मैं करा चुका हूँ, और निकल के आएगा पंद्रह point seven six two five. ये चक्रवृद्धि ब्याज निकालना क्या है? चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो निकाल देना पंद्रह point seven six two five percent. इसका आंसर कितना आएगा यहाँ पर देखिए, ये रहा पंद्रह point seven six two five आ रहा था ना, यही आंसर है इसका। टू फाइव को इसने थ्री लिख दिया होगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, लास्ट का क्वेश्चन हम बिल्कुल जरूर कराते हैं। छमाही आधार पर चक्रवृद्धि ब्याज करके गणना करनी है। अठारह सौ पचास रुपये, अठारह सौ पचास नहीं है, अठारह हज़ार पाँच सौ रुपये की राशि पर चालीस प्रतिशत वार्षिक दर पर अठारह महीने का चक्रवृद्धि ब्याज।
बारह महीने का वार्षिक, बारह महीने का अगर चालीस प्रतिशत है, जबकि छमाही कह रहा है, जबकि छमाही कह रहा है तो छमाही हो जाएगा आधा बीस प्रतिशत। साइकिल कितनी बनेगी? टोटल समय अठारह महीने दे रहा है, अठारह महीने छः छः महीने से कितनी साइकिल बनेगी? तीन, बीस बीस प्रतिशत की। क्या निकालना है? चक्रवृद्धि ब्याज। एक लाइन में कीजिए, बीस बीस बीस, आपने कहा साठ, बीस बीस बीस, आपने कहा साठ, पॉइंट लगाया चार खाने, बीस गुणा बीस गुणा बीस आठ हज़ार, बीस बीस चार सौ, चार सौ चार सौ बारह सौ, दो खाने छोड़कर आएगा बहत्तर पॉइंट आठ परसेंट। ये आएगा चक्रवृद्धि ब्याज, वही निकालना है किसका? अट्ठारह हज़ार पाँच सौ का। अब कैलकुलेशन की बारी है, परसेंट से क्या करना, दो जीरो लगा देना, इस पॉइंट से एक जीरो लगा देना। होगा क्या, करना कैसे है? मैं तो आपसे ये कहूँगा कि भैया सरल करना है तो पच्चीस से काट लेना इसको, पच्चीस से चार बार चालीस हो जाएगा, पच्चीस से काटिए, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर बचेंगे कितने यहाँ पर दस, दस यानी कि सौ, यानी कि पच्चीस से कटेगा चार बार, कोई दिक्कत नहीं। फिर यहाँ से जीरो से आप जीरो भी उड़ा सकते हैं, फाइनली आप दो से इसको भी उड़ा सकते हैं, दो से कितना उड़े, उड़ेगा ये सैंतीस बार, नीचे आ जाएगा दो, दो से इसको उड़ा लेना, कितना छत्तीस चार, अरे गुणा करना है बस, थ्री सिक्स फोर में थर्टी सेवन का, और आंसर आ जाएगा सात चौक अट्ठाईस। वैसे अट्ठाईस से पीछे आठ आ रहा है, आठ मतलब यही आंसर होगा, आठ मतलब पीछे यही आंसर होगा। अगर नहीं आता तो आपको समझा देता हूँ, सात चौक अट्ठाईस की आठ, कैरी कितनी दो, सात छः बयालीस, चार तिया बारह, सात छः बयालीस और बयालीस दो चौवालीस, चार तिया बारह, चौवालीस और बारह छप्पन की छः, सिक्सटीन। हाँ ये आंसर है ऑप्शन ए। ठीक, तो कैसा रहा आज का सेशन? बहुत कैलकुलेटिव सेशन था, ठीक, टाइम भी ज़्यादा लगा है, लगेगा ही, ऑब्वियस सी बात है। चलिए आपके लिए सब्सक्राइब ही कहूँगा मैं, और कुछ भी नहीं कह सकता, गला बैठ चुका है। Thank you.